Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and आज मेरे पीछे का बैकग्राउंड आपको थोड़ा सा डिफरेंट नजर आ रहा होगा। उसका रीजन ये है कि Magnet Brains ने लॉन्च किया है test paper series. Yes, class fourth से लेके क्लास 12th तक के लिए सारे सब्जेक्ट्स में ये सीरीज अवेलेबल है। क्या है इस सीरीज में, क्या होने वाला है, वो मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन करती हूँ, जिसके लिए मैं आपको ले चलती हूँ यहाँ पे। देखिए, हम लोगों ने सोचा कि जहां हम बच्चों को इतना पढ़ाते हैं वहां ये भी तो ज़रूरी है कि हम ये एनालाइज करें कि बच्चों की परफॉर्मेंस कैसी जा रही है। बिल्कुल बनता है, हर एक इंसान टेस्ट लेना चाहता है ना अपने स्टूडेंट्स का कि भैया कितना समझ में आया, कितना नहीं समझ में आया। तो इसके लिए हमने लॉन्च किए हैं टेस्ट। ये टेस्ट आपको हर चैप्टर के अकॉर्डिंग मिलेंगे, मतलब सारे सब्जेक्ट्स के फोर्थ से लेके 12th तक जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जितनी भी क्लासेस हैं, सब सब्जेक्ट्स में आपको टेस्ट पेपर्स मिलेंगे, that to chapter wise. मतलब अगर मान लीजिए, अ, 12th class business studies का स्टूडेंट है तो staffing चैप्टर का अलग होगा, कंट्रोलिंग चैप्टर का अलग होगा, डायरेक्टिंग का अलग होगा, ऐसे। ये टेस्ट पेपर्स आपको मिलेंगे कहाँ पे? कम्युनिटी पोस्ट पे। किस फॉर्मेट में? पीडीएफ फॉर्मेट में। ओके, तो कम्युनिटी पोस्ट पे पीडीएफ मिलेंगे आपको, वो आपको डाउनलोड करने हैं, उसमें रहेगा आपका टेस्ट। लेकिन ये आपको डाउनलोड कब करना है? जब आपने वो रिस्पेक्टिव चैप्टर अपने एंड से कंप्लीट कर दिया होगा, पढ़ लिया होगा। ठीक है, मतलब मान लीजिए अगर staffing चैप्टर का टेस्ट है तो उसमें आपने पहले staffing चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ लिया, now you are like pretty sure कि हाँ अब इससे कोई भी क्वेश्चन आ जाए मैं आराम से अटेम्प्ट कर लूँगा। उसके बाद आप ये पेपर डाउनलोड करेंगे। इसको डाउनलोड करने के बाद आपको बैठना है थोड़ा सा तसल्ली से और इसे अच्छे से पढ़ के अटेम्प्ट करना है। बिल्कुल ऐसा फील लीजिएगा आप एग्जामिनेशन हॉल में हैं, कोई आपको डिस्टर्ब नहीं कर रहा है, आपका पूरा फोकस इस पेपर पे और आपको लिख के देखना है। जैसे ही आप अटेम्प्ट करेंगे उसके दो दिन बाद, मतलब जिस दिन पीडीएफ आउट होगा उसके दो दिन बाद, दो दिन का समय आपको मिल रहा है कि कोई बच्चा अगर एक दिन नहीं अटेम्प्ट कर पाता तो उसके पास एक बफर टाइम हो, तो दो दिन बाद आपको मिलेगा इसका सॉल्यूशन वीडियो। ठीक है, ये सॉल्यूशन वीडियो में क्या रहेगा, इसमें हम आपको एक्सप्लेन करेंगे जो भी क्वेश्चंस उस टेस्ट पेपर में थे उनके क्या आंसर्स बनते हैं और आपको उसे किस तरह से अटेम्प्ट करना चाहिए था प्रेजेंटेशन का तरीका इंक्लूड करते हुए। सो, टेस्ट आप डाउनलोड करेंगे कम्युनिटी पोस्ट से, पीडीएफ के फॉर्मेट में रहेगा, उसे अटेम्प्ट करेंगे और दो दिन बाद you will get the solution video from your teacher और आपको इससे चेक करना है कि आपने कितना अच्छा परफॉर्म किया है, आपकी कहाँ कहाँ गलती गई है, आपको कहाँ कहाँ इंप्रूव करना है, कहाँ कहाँ स्कोप है और बेटर परफॉर्म करने का, ऐसा। ठीक है, तो ये तो हो गया नॉर्मल टेस्ट पेपर का फॉर्मेट। अब बात करते हैं स्पेसिफिकली Business Studies के टेस्ट पेपर के बारे में। मैंने जो टेस्ट पेपर आपके लिए बनाया है उसको मैंने एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में रखा है, ठीक है। तो वो फॉर्मेट मैं आपको अभी से एक्सप्लेन कर देती हूँ। इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग मैंने आपको दिए हैं हर चैप्टर में चार तरह के क्वेश्चंस, चार तरह के क्वेश्चंस। कौन-कौन से टाइप हैं? पहला है आपका एमसीक्यू क्वेश्चन, मतलब Multiple Choice Question। हर चैप्टर का individual you will get 5 to 10, uh, Multiple Choice Questions जिनको आपको अटेम्प्ट करना है। उसके बाद हैं आपके Assertion Reasoning वाले क्वेश्चंस। Assertion Reasoning याद है ना, अपन पहले सॉल्व कर चुके हैं बहुत सारे, तो Assertion Reasoning वाले क्वेश्चन भी 5 से 10 हमने ऐड किए हैं हर चैप्टर में। Then you will find some case based questions, जिसे आप केस स्टडीज बोलते हैं ना, वैसे वाले। तो कुछ केस बेस्ड क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। एंड लास्टली आपके रहेंगे Subjective पेपर। देखिए, मैं चाहती तो Subjective क्वेश्चंस में, Subjective क्वेश्चन सॉरी, मैं चाहती तो Subjective क्वेश्चन में आपके लिए very short answer type question, short answer type question और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन अलग से बनाती, लेकिन यहाँ पे मैंने ऐसा सेग्रीगेशन नहीं किया क्योंकि ये टेस्ट पेपर था, तो मैंने थोड़ा सा ओपन एंडेड छोड़ दिया है कि आपको जितना कंटेंट आता है आप लिख दीजिए, उस कॉन्ट मतलब उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट पे आपको जितनी पकड़ अच्छी है उतना एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। बट जब पेपर में क्वेश्चन आएँगे वो थोड़े से मार्क्स बेस्ड होंगे और वर्ड लिमिट बेस्ड होंगे। यहाँ पे मैंने कोई वर्ड लिमिट अभी आपको नहीं दी है क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि टेस्ट में आपकी प्रेपरेशन बहुत अच्छे से हो, आप पूरा पूरा लिख के देखें जितना भी उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड है, ठीक है। तो अपने एंड पे कोशिश करना कि जितना तुम्हें आता है उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड सब लिख दो, okay. So MCQ, Assertion Reason, case based question और Subjective क्वेश्चंस। देखिए, सबसे सिंपल होगा आपके लिए सॉल्यूशन वीडियो को यूज़ करके चेक करना कि आपके एमसीक्यू ठीक थे, Assertion Reason ठीक थे, केस बेस्ड क्वेश्चन ठीक थे कि नहीं थे, क्योंकि ये समवॉट थोड़े से ऑब्जेक्टिव टाइप हो जाते हैं तो उनका अपन आराम से सॉल्यूशन वीडियो से देख सकते हैं। मेन दिक्कत आपको जाएगी Subjective क्वेश्चंस के ऊपर। आप कैसे पहचानें कि आपने जो आंसर लिखा है वो अच्छा है कि नहीं है, तो उसके लिए मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ कि जब मैं क्वेश्चन एक्सप्लेन करूँगी आपको Subjective वाले, वहाँ मैं आपको बताऊँगी कि इसमें यह भी लिखा जा सकता था, अगर आपने इसमें ये लिखा है तो बिल्कुल गलत लिखा है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, प्रेजेंटेशन का तरीका ऐसा होना चाहिए था, इस तरह से मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ अपने स्टूडेंट्स को लिखना एंड ब्ला ब्ला स्टफ, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूंगी इस चीज़ के बारे में।
और इसके अलावा मैं आपको एक और ऑफर देती हूँ कि आप, क्योंकि हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जहाँ पे आप मुझसे डाउट्स पूछ सकते हैं, वहाँ पे अगर आप चाहें तो आप अपना कोई भी एक क्वेश्चन मुझसे चेक करवा सकते हैं। मतलब आप क्वेश्चन लिखिए और आप उस ग्रुप पे भेज दीजिए, लेकिन मैं ये सिर्फ पर स्टूडेंट एक ही क्वेश्चन चेक करने वाली हूँ। माइट भी मैं लेटर ऑन थोड़ा इंक्रीज कर दूँ according to the time duration, लेकिन अभी फ़िलहाल मेरे पास सिर्फ इतना ही टाइम है कि मैं एक ही क्वेश्चन आपका चेक कर सकती हूँ। तो टेलीग्राम के ग्रुप पे आप वो क्वेश्चन भेज दीजिएगा। इसी के साथ ये भी हो जाएगा कि बाकी सब स्टूडेंट्स के भी व्यूज़, मतलब रिव्यूज़ आपको मिल जाएंगे कि उनको कैसा लगा आपका वो, ठीक है। तो थोड़ा सा डिस्कशन टाइप्स हो जाएगा हमारा, तो वो काम अपन कर सकते हैं, लेकिन सारे क्वेश्चन मैं नहीं चेक कर पाऊंगी फिलहाल के लिए, ठीक है। तो थोड़ा बहुत आपको अपना जजमेंट इस्तेमाल करना पड़ेगा, ओके। सो ये हमारा पूरा फॉर्मेट है, चार टाइप के क्वेश्चन है, MCQ, assertion reason, reason, case based, subjective question, ठीक है। और सोल्यूशन वीडियो आपको मिल जाएगी दो दिन बाद, जिस दिन आपको वो पीडीएफ मिला होगा। तो दो दिन के अंदर अंदर आपको उस क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करना है ताकि आप देख सके आप कहाँ you know stand करते हैं, ओके। चलिए तो शुरू करते हैं हम हमारा पहला टेस्ट पेपर जो कि हमने पिक किया है staffing चैप्टर का। यस, तो हमारा क्लास 12th Business Studies का Magnet Brains का टेस्ट पेपर जो फर्स्ट है वो है staffing chapter, chapter number 6। और इसमें आपका पहला क्वेश्चन है एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन, आपकी स्क्रीन पे दिख सकता है आपको। ओके, सो ये क्वेश्चन पूछ रहा है, This determines the number and types of personnel required to perform the job. This मतलब ये चार जो ऑप्शन आपको दिए हुए हैं ना, इनमें से कोई एक चीज आएगी और दिस को रिप्लेस करेगी। तो ये बोल रहे हैं कि भैया ये पर्टिकुलर चीज में हम ये डिसाइड करते हैं कि हमें कितने लोगों की और आवश्यकता है काम पूरा करवाने के लिए। चार ऑप्शन में पहला है वर्कफोर्स एनालिसिस, फिर है वर्कलोड एनालिसिस, फिर है सिलेक्शन, फिर है नन ऑफ द अबव। आप देखिए नन ऑफ द अबव तो हो ही नहीं सकता क्योंकि आंसर इसी में कहीं छुपा हुआ है। सिलेक्शन में हम बंदा सेलेक्ट करते हैं, हम ये नहीं पता लगाते कितने लोगों की आवश्यकता है। वर्कलोड में हम काम देखते हैं, ये काम पूरा करने के लिए कितने लोग लगेंगे वो देखते हैं। तो यहाँ पे मेजरली हम काम पे फोकस करते हैं कि काम कितना है और कितने लोग इसे कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन कितने लोग ऑप्टिममली बैठेंगे फिट इस पर्टिकुलर काम पे वो डिसाइड करता है हमारा वर्कफोर्स एनालिसिस। तो ऊपर जो क्वेश्चन दिया हुआ है पर्सनल डिसाइड करने के लिए कितने कहाँ कैसे चाहिए, उसके लिए हम वर्कफोर्स एनालिसिस करते हैं। So the correct answer will be A, workforce analysis. अगर इसमें किसी को डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख दो फटाफट। बाकी इसका आंसर रहेगा ए, जिसका भी ठीक है वो करेक्ट मार्क करे, अपने आप को नंबर दे दे।
Let's move to the second question. ये है a test which measures emotions, reactions and maturity of an individual is known as intelligence test, trait test, aptitude test, personality test. एक ऐसा टेस्ट जो इंसान के रिएक्शन, उसकी मैच्योरिटी, उसके इमोशंस का पता लगाता है, उसके बारे में आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, फट से आंसर कीजिए। क्या इंटेलिजेंस टेस्ट में हम इमोशंस, रिएक्शंस का पता लगा सकते हैं? नहीं। क्या ट्रेट टेस्ट में हम इन सब चीज़ों का पता लगाते हैं? I doubt. Personality test क्या होता है? Aptitude test? The correct answer will be personality test, जिसमें हम इंसान के रिएक्शंस देखते हैं कि कौन से सिचुएशन में वो कैसा रिएक्ट करेगा, ठीक है। So the right answer will be C, personality test. इसमें इंसान की पूरी पर्सनालिटी के बारे में पता चल जाता है, उसके इमोशंस, उसके रिएक्शंस, उसका मैच्योरिटी लेवल, सब कुछ, ठीक है। तो सेकंड का आंसर बनेगा C. Now let's move to third question. Third question पूछ रहा है, this method of training help workers learn about while working with superiors. Superiors के साथ काम करते करते जब आप काम सीख रहे होते हैं तो इस टाइप के ट्रेनिंग मेथड को हम किस चीज़ का नाम देते हैं? फर्स्ट है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग, फिर है इंडक्शन ट्रेनिंग, फिर है जॉब रोटेशन, फिर है कोचिंग। याद करिए यहाँ पे आप सीनियर्स के साथ काम कर रहे हैं, और मैंने आपको शायद सीएस का भी एग्जाम्पल दिया था कि मैंने एक पीसीएस के साथ काम किया था अपनी सीएस की पूरी you know, अ, सारी काम सीखने के लिए, तो वो क्या कहलाई जाती है बताइए? वो कहलाई जाती है apprenticeship training. So A will be the correct answer. Job rotation में आप जॉब को रोटेट करते रहते हो, कभी इस तरफ, कभी उस तरफ, कभी उस तरफ, कभी उस तरफ, तो आप अलग-अलग जॉब के एक्सपीरियंसेस लेते रहते हो। कोचिंग में कोई आपको पढ़ा रहा होता है, आप पढ़ रहे होते हो। इंडक्शन में बेसिक, अ, you know चीज़ों के बारे में आपको इंट्रोडक्शन दी जाती है, लेकिन अप्रेंटिसशिप में बेसिकली आप एक सीनियर के साथ काम करते रहते हो, उसको असिस्ट करते रहते हो और साइमल्टेनियसली उस काम को सीखते भी रहते हो। सो करेक्ट आंसर थर्ड का होगा ए, ठीक है। होपफुली आपने भी यही मार्क किया है, अगर नहीं किया है तो करेक्ट कर लीजिए और मार्क्स दे दीजिए या काट लीजिए, जैसे भी आपको लगे। फिर फोर्थ क्वेश्चन है, the training technique which duplicates the actual work environment. ऐसी ट्रेनिंग टेक्निक जिसमें हम एक्चुअल वन वर्क एनवायरनमेंट को काइंड ऑफ यहाँ पे देखते हैं, मतलब एक आर्टिफिशियल डेमो टाइप्स कुछ क्रिएट कर देते हैं और उसके बेसिस पे वी डिसाइड कि हमारा Uh, मतलब हम उसके बेसिस पे we don't decide, we actually work on it और हम एक्चुअल वर्क सिनेरियो का थोड़ा सा एक्सपीरियंस लेते हैं। लाइक like मैंने आपको एक बार बताया था कि मैंने जब ड्राइविंग सीखी थी तो मैंने कैसे सीखी थी कि एक डेमो कार बनी हुई थी, उसमें वो पूरा थ्री डी उन्होंने क्रिएट किया हुआ था, तो उसमें हम पूरा मूव करते रहते थे, इधर उधर ऐसे चला रहे हैं वैसे चला रहे हैं, पूरा उनमें गैस वैस पूरा सिस्टम था, ठीक है। तो उस पर मैंने गाड़ी सीखी थी। क्या वो एक्चुअल गाड़ी थी? नहीं, वो एक्चुअल गाड़ी नहीं थी, वो एक डेमो क्रिएट किया गया था, वो एक सैम्पल बनाया गया था जिसके ऊपर मैंने वो पूरी चीज़ सीखी, तभी मुझे आज तक गाड़ी चलानी नहीं आई है। तो इस पर्टिकुलर चीज़ को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं कंप्यूटर मॉडलिंग, क्या इसको बोलते हैं प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन, क्या इसको बोलते हैं वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग, या फिर इंटर्नशिप? करेक्ट आंसर है वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग। यहाँ पे हम बिल्कुल जो नॉर्मल सिचुएशन होती है ना फैक्ट्री में वैसी क्रिएट कर देते हैं और लोगों को वहीं पे सिखाते हैं। एक्चुअली फैक्ट्री में नहीं लेके जाते, हम यहाँ पे उनको सिखाते हैं कि ऐसा होगा तो ये वायर निकालनी है, ऐसा होगा तो ये वायर लगानी है, ये करना है, वो करना है। और फिर उसके बाद जब वो लगते हैं कि हाँ अब सीख चुके हैं, उसके बाद हम उन्हें वहाँ पर मूव कराते हैं, ठीक है। चलिए सो अब बात करते हैं क्वेश्चन फाइव की। It says our assets walk out of the door each evening. We have to make sure that they come back the next morning. Here the assets refer to vehicles, goods, employees, machines. ये kind of जब selection मतलब sorry this uh, staffing chapter शुरू हुआ था तो एक इंसान ने ये चीज़ बोली थी, ठीक है। मतलब ये एक इंसान के द्वारा बोली गई चीज़ है और ये सेंटेंस हम कई बार अपने आंसर्स में भी यूज़ करते हैं क्योंकि बहुत प्यारा सेंटेंस है। ये बोलता है कि एक बार मतलब शाम होती है तो हमारे असेट्स ऑफिस से बाहर निकलते हैं, तो हम मेक श्योर करते हैं कि नेक्स्ट डे वो इसी ऑफिस में वापस लौट के आए। तो ये असेट्स कौन से हैं जो रात को बाहर निकलते हैं दिन में वापस आ जाते हैं, कौन से हैं? अब आप सोच के रखो, Magnet Brains से, Magnet Brains से शाम को असेट्स बाहर निकल रहे हैं और अगले दिन सुबह वापस आ रहे हैं, तो क्या ये PC, chair, car, lights, camera ये सब बाहर जा रहे हैं? कौन बाहर जा रहा है? लोग बाहर जा रहे हैं ना, तो आंसर क्या होगा? एम्प्लॉयज़। एम्प्लॉयज़ वो असेट्स हैं जो शाम को बाहर निकलते हैं और सुबह वापस आते हैं। और इन्हें असेट्स क्यों बोला गया है? क्योंकि ये काइंड ऑफ प्रोडक्शन का काम करते हैं, ये प्रोड्यूस करने का काम करते हैं, इन्हीं के दिमाग से पूरी ऑर्गेनाइजेशन वर्क करती है, तो ये लाइबिलिटी थोड़ी ना हुई, ये तो असेट्स ही हुए ना। तो असेट्स कौन से हैं? हमारे एम्प्लॉयज़ हैं। तो क्वेश्चन फाइव का आंसर है सी। होपफुली सबका आंसर सही होगा क्योंकि वो बहुत बेसिक क्वेश्चन था। क्वेश्चन सिक्स बोलता है which of the following is not an external source of recruitment. पहले तो मैं आपका ध्यान यहाँ पे दिलवाना चाहूंगी, बहुत सारे बच्चे इसे पढ़ते पढ़ते स्किप कर देते हैं, they don't you know like उनका फोकस ही नहीं रहता इस वर्ड पे कि नॉट लिखा हुआ है, वो उससे सीधा पढ़ता है कि भाई एक्सटर्नल सोर्स के बारे में पूछ रहे नहीं। आउट ऑफ फोर ऑप्शंस कौन से वाला एक्सटर्नल सोर्स नहीं है उसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो आप बताइए campus recruitment, promotion, casual callers, direct recruitment, बताइए कौन सा होगा करेक्ट आंसर।
जल्दी बोलिए। Which of the following is not an external source of recruitment? Campus recruitment, promotion, casual callers, direct recruitment. Campus recruitment में क्या होता है? कोई इंसान मतलब कोई कंपनी कॉलेजेस में जाती है, प्लेसमेंट करवा मतलब लोगों का प्लेसमेंट टेस्ट लेती है और उसके बाद अपने यहाँ पे उसे हायर करती है या नहीं करती है। प्रमोशन में क्या होता है कि एक पोजीशन से आपको दूसरी पोजीशन पे बिठा दिया जाता है जो कि उसकी बड़ी वाली पोजीशन होती है पुराने वाले की। कैजुअल कॉलर्स में क्या होता है कि भैया बुला लिया जाता है ऐसे ही नॉर्मली, मतलब अलग से कोई तामझाम नहीं किया जाता। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में नोटिस वगैरह लग जाता है। तो अब इनमें से कौन से वाली है जो एक्सटर्नल सोर्स नहीं है? आंसर है प्रमोशन, क्योंकि प्रमोशन में हम बाहर नहीं जाते लोगों को ढूँढने के लिए, हम एक लेवल पे बैठे हुए लोगों को दूसरे लेवल पे बिठा देते हैं। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। ये बोलते हैं it is the process of management which is concerned with obtaining, utilising and maintaining a satisfactory and satisfied work force. ये मैनेजमेंट का वो प्रोसेस है जिसमें हम लोगों को लेके आने का, उनको किस तरह से काम कराना है, उनको किस तरह से सेटिस्फाइड रखना है, वो सब चीज़ पे वर्क करते हैं, मतलब वर्क फोर्स पे वर्क कर रहे हैं। तो उसके बारे में बताइए कि मैनेजमेंट की कौन सी प्रोसेस है ये। क्या ये प्लानिंग है, क्या ये ऑर्गेनाइजिंग है, क्या ये staffing है, या फिर वो डायरेक्ट, दिस डायरेक्टिंग है? बताइए फट से। बहुत सिंपल क्वेश्चन है भैया, कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं हम? चैप्टर पढ़ रहे हैं staffing, तो इसमें किसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा होगा? staffing के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे हैं। बट ये क्वेश्चन उतना सिंपल आपको तब नहीं लगेगा जब आप फाइनल एग्जाम में बैठे होंगे और वहाँ पे आपको पता नहीं होगा कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है, तो वहाँ पे थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़ेगा। वर्क फोर्स की बात हो रही है तो वर्क फोर्स की बात हम कहाँ करते हैं? मेजरली staffing में करते हैं। staffing में ही तो हम एम्प्लॉयज़, वर्क फोर्स, लेबरर्स, इन सब के बारे में बात करते हैं। तो ये क्वेश्चन कहाँ से उठाया गया होगा? staffing से उठाया गया होगा। और यही वो प्रोसेस है मैनेजमेंट की जो इन सब चीज़ों पर फोकस करती है। चलिए नेक्स्ट है staffing is setting goals for organization, translation of plan, plans into action, putting right people in right job, filling and keeping filled position in the organizational structure. Staffing क्या है आपको उसके बारे में बताना है। क्या ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए गोल सेट करने वाली चीज़ है? क्या ये प्लान्स को एक्शन में बदलने वाली चीज़ है? क्या ये राइट लोगों को राइट जॉब पे बिठाने वाली चीज़ है? या फिर filling and keeping filled position in the organisational structure, organisational structure में सब चीज़ों के फिल करके रखना वो है। जल्दी से बताओ, यहाँ से मैं एक आपसे क्वेश्चन भी पूछूँगी आफ्टर मैं आपको आंसर डिस्क्लोज करूँगी। जल्दी बताओ क्या होगा right answer. Right answer is putting right people in right job. इसमें तो आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी क्योंकि staffing चैप्टर की स्टार्टिंग में ही staffing की कुछ डेफिनेशंस हैं जिसमें ये राइट वर्ड इतनी बार इस्तेमाल किया गया है कि राइट समय पे राइट इंसान को राइट पोजीशन पे बिठाना है staffing. तो इतना राइट राइट हम वहां पे पढ़ चुके हैं कि यहाँ पे पढ़ते ही हमें क्लिक कर जाना चाहिए था। नाउ यहाँ पे जो एडिशनल क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहती हूँ और इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए, ठीक है, वो ये है हमने ये तो पता लगा लिया कि staffing ये वाला एक्शन है, ठीक है, तो इस वाले को हम खत्म कर देते हैं, इस वाले को हम हटा ही देते हैं ऑल टुगेदर। आप मुझे ये बताइए, आप कैसे बताएंगे? आप बताएंगे एक्स्ट्रा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। आप कमेंट में क्या लिखेंगे? एक्स्ट्रा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है ये। एक्स्ट्रा क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि ये setting goals for the organisation, ये चीज क्या है? फिर अगर staffing ये है तो ये चीज क्या है, ये कौन से वाला फंक्शन है? फिर आप सेकंड क्वेश्चन भी ये पूछ रही हूं मैं आपसे कि translation of plans into action, ये क्या है? फिर filling and keeping filled position in the organisational structure, ये क्या है? माइंड you ये सारी एक एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है, ये जितने लंबे लंबे वर्ड्स लिखे हुए हैं ना, ये एक कॉन्सेप्ट की एक्सप्लेनेशन है। तो तीन क्वेश्चन मैंने आपसे यहाँ पे एक्स्ट्रा पूछे हैं कि ये तीनों चीज़ें क्या हैं, वो आपको बताना है मुझे कमेंट सेक्शन में। जिसने भी सही जवाब दिया उसको मेरी तरफ से दो टॉफ़ी फ्री मिलेंगी, ठीक है, वो आपको क्लेम करनी पड़ेंगी अलग अलग ज़रिए से, लेकिन एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं आपको दे चुकी हूँ। तीन एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, मेरी बहुत पुरानी आदत है, मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछती रहती हूँ और जो बच्चे अच्छा परफॉर्म करते हैं वो मेरी नज़र में भी रहते हैं कि हाँ ये स्टूडेंट्स आर फॉलोइंग, ठीक है, तो वो चीज़ ज़रूर करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन ये बोलता है workforce analysis would enable to know whether the organisation is understaffed, overstaffed, optimally staffed या फिर all of the above. Workforce analysis से हमें पता लगता है क्या एक ऑर्गेनाइजेशन अंडरस्टाफ्ड है या ओवरस्टाफ्ड है या ऑप्टिमली स्टाफ्ड है या ऑल ऑफ द अबव, मतलब सब है। अंडरस्टाफ्ड मतलब लोगों की कमी है, मतलब कम लोग काम कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट थी। ओवरस्टाफ्ड मतलब ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं जबकि कम लोगों की रिक्वायरमेंट थी, जैसे वो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट होती है ना, वैसे ही कुछ। ऑप्टिमली स्टाफ्ड मतलब जितने लोगों की ज़रूरत थी उतने लोग हैं। और ऑल ऑफ द अबव मतलब ये तीनों चीज़ों के बारे में पता लग जाता है हमें वर्कफोर्स एनालिसिस से। बहुत ही सिंपल आंसर है, आंसर है ऑल ऑफ द अबव। हमें वर्कफोर्स एनालिसिस से इन तीनों चीज़ों के बारे में पता लग जाता है, ठीक है, तो हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। ये बोल रहे हैं it is the process of introducing the selected employee to other employees and familiarising with him with the rules and policies of the organisation. ये एक प्रोसेस है जिसमें हम एक नए इंसान को बाकी सारे एम्प्लॉयज से मिलवाते हैं, उसे ऑर्गेनाइजेशन से थोड़ा फेमिलियर बनाते हैं, उसे रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में बताते हैं। कौन सी है वो वाली particular process? Orientation, selection, training, recruitment. जल्दी बताइए। ये लास्ट एमसीक्यू है इस चैप्टर का, इसके बाद असर्शन रीजनिंग स्टार्ट होंगी, तो फटाफट बताइए वो प्रोसेस कौन सी है जिसमें हम एक नए बंदे को ऑर्गेनाइजेशन से फेमिलियर बनाते हैं, हम उन्हें ऑर्गेनाइजेशन के अलग अलग लोगों से मिलवाते हैं, रूल्स एंड पॉलिसीज बताते हैं, कैसे बिहेव करना है वो सब बताते हैं। बताइए।
ये आपके साथ भी होता होगा, जब नई क्लास में जाते हो, कोई नए स्कूल में आपने एंट्री ली है तो आपकी टीचर आपको इंट्रोड्यूस करती है बाकी सबसे, ये क्या कहलाया जाता है? This is known as orientation. तो फर्स्ट आएगा इसका आंसर टेंथ का ए। ओरिएंटेशन में हम पुराने मतलब पुराने लोगों से जो नया इंसान आया उसको मिलवाते हैं, उसको थोड़ा सा उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताते हैं, लोगों के बारे में बताते हैं, कैसे काम चलता है, उन सब चीज़ों के बारे में बताते हैं, ठीक है। तो ओरिएंटेशन उसकी पूरी की पूरी होती है यहाँ पे। तो ये हो गए हमारे ten MCQ complete. Now let's move to our question number 11 जो कि है असर्शन और रीजन वाला क्वेश्चन। देखते हैं इसमें क्या है। याद है ना Assertion Reason के क्वेश्चन किस तरह से देखे जाते हैं? एक स्टेटमेंट लिखी होती है, उसके नीचे एक और स्टेटमेंट लिखी होती है जिसमें एक रीजन छुपा होता है, ठीक है। हम दोनों ही स्टेटमेंट्स को पढ़ते हैं और सबसे पहले तो ये एनालाइज करते हैं कि क्या ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट भी हैं या नहीं हैं। अगर इनमें से सिर्फ एक स्टेटमेंट करेक्ट होती है तो हम इन्हीं दोनों ऑप्शन को चेक करते हैं कि कौन से वाली स्टेटमेंट हमें करेक्ट लग रही है, कौन से वाले इनकरेक्ट लग रही है, ठीक है। और अगर हमें लगता है कि हाँ दोनों स्टेटमेंट्स ही सही हैं, उसके बाद हम इन दोनों रीजंस पे आते हैं, इन दोनों चीज़ों ऑप्शंस पे आते हैं। अगर हमें लगता है कि ऊपर वाली स्टेटमेंट में जो लिखा हुआ है नीचे वाले स्टेटमेंट काइंड ऑफ उसका प्रॉपर रीजन दे रही है, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा ए। अगर हमें लगता है कि रीज़न प्रॉपर नहीं है, मिलता जुलता नहीं है, बट दोनों स्टेटमेंट हैं सही, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ये। और अगर एक भी ऑप्शन मतलब एक भी स्टेटमेंट गलत है तो हमारे ये दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार देख लो ये चारों ऑप्शन को अच्छे से। वैसे तो देख ही चुके होगे, टेस्ट टेस्ट पेपर तो अटेम्प्ट कर ही लिया ना, डायरेक्ट आंसर पे आती हूँ। सो Assertion में ये लिखते हैं staffing helps in optimum utilisation of human resources. Staffing मदद करती है ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करने में ह्यूमन रिसोर्स की। मतलब staffing से हमें पता चलता है कि भैया कितने लोग एक्चुअली रिक्वायर्ड हैं और उतने ही हम हायर करेंगे ताकि हर एक इंसान की जो प्रॉपर क्षमता है उसका इस्तेमाल किया जा सके। सेकेंड रीजन में ये बोलते हैं staffing helps in avoiding over staffing and under staffing. Staffing मदद करती है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में ना तो ज़बरदस्ती के लोग भरे हो और ना ही हमारी ऑर्गेनाइजेशन में ज़बरदस्ती के लोग निकल जाए। मतलब ना अंडर staffing हो ना ओवर staffing हो, ना ज़्यादा लोग हो ना कम लोग हो, जितने चाहिए उतने ही लोग हों। अब आप मुझे ये बात बताइए कि क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है या गलत है? मेरे अकॉर्डिंग ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारे ये दोनों आंसर तो हो नहीं सकते, बचे ये दोनों आंसर। अब पता लगाइए ऊपर जो लाइन लिखी हुई है क्या उससे मैच मतलब मैच करता हुआ मेल खाता हुआ सेकंड लाइन है, क्या वो सही रीजन दे रहा है? ऊपर वो बोल रहा है staffing ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन पे बिलीव करता है ह्यूमन रिसोर्स की, जिसकी वजह से ना अंडर staffing होती है ना ओवर staffing होती है। यस they are linked, बिल्कुल सही है, एक दूसरे को कम वो करते हैं, कॉम्प्लीमेंट करते हैं दोनों स्टेटमेंट्स। तो हमारा आंसर क्या होगा कि both assertion and reason are true and assertion में लिखी हुई चीज़ को रीजन प्रॉपरली एक्सप्लेन कर रहा है। सो आंसर क्या होगा हमारा? ए, ठीक है। Staffing हमारी मदद करता है ना अंडर staffing हो ना ओवर staffing हो, बल्कि ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो ह्यूमन रिसोर्स का। सो राइट आंसर क्या होगा? ए होगा। थोड़ा सा दूर हूँ मैं, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ये क्या बोलता है? It says assertion में internal recruitment provides limited choice. Internal recruitment से हमें सिर्फ लिमिटेड चॉइस मिलती है क्योंकि अंदर ही अंदर के लोगों को हम क्या करते हैं, दूसरी जॉब के लिए हायर कर रहे हैं। जितने लोग अभी करंटली प्रेजेंट है हमारी ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ उन्हीं को हायर किया जा रहा है अलग कामों के लिए। रीजन में ये बोलते हैं recruitment from internal sources is less time consuming. Internal source से रिक्रूटमेंट टर्म कम टाइम लगते हैं, मतलब इंटरनल सोर्स से अगर हम रिक्रूटमेंट करते हैं तो हमें कम समय लगता है। क्यों? क्योंकि बाहर जाना नहीं है, अंदर ही ऑर्गेनाइजेशन के जितने लोग हैं उन्हीं में से ही किसी को चुन के काम करवाना है उससे। तो स्टेटमेंट पहले बताओ, दोनों स्टेटमेंट क्या सही है या गलत है? दोनों स्टेटमेंट Assertion और रीजन में जो लिखी हुई है क्या वो सही है या गलत है? आंसर है दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो ये तो करेक्ट ऑप्शन हो नहीं सकते। अब हम आते हैं ऊपर वाले सेंटेंसेस में, क्या इन दोनों का लिंक है? ऊपर वाले में ये बोल रहे हैं इंटरनल रिक्रूटमेंट से हमें लिमिटेड चॉइस मिलती है, दूसरे में ये बोल रहे हैं रिक्रूटमेंट इंटरनल चॉइस से कम टाइम कंज्यूमिंग होता है, मतलब कम टाइम लगता है, टाइम ज़्यादा नहीं लगता है। दोनों स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन when it comes to linkage तो ये बोलते हैं लिंक नहीं कर पा रहे हैं दोनों सेंटेंसेस एक दूसरे से। बात दोनों सही है, Ram is good, Shyam is good, बात दोनों सही है, लेकिन राम श्याम का कोई कनेक्शन ही नहीं है, तो हम कैसे उनको लिंक कर दें? तो दे से Assertion एंड रीजन में लिखे हुए दोनों ही सेंटेंसेस सही हैं, लेकिन रीजन में लिखा हुआ, अ, जो भी सेंटेंस है वो Assertion का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। ठीक है, तो Assertion और रीजन दोनों सही हैं लेकिन एक्सप्लेनेशन सही नहीं है। तो ट्वेल्थ का आंसर हो जाएगा बी। ओके, ट्वेल्थ का आंसर क्या होगा? बी। आई होप आपने सही आंसर मार्क किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ये बोलता है Assertion में promotion has a great positive psychological impact over the employees. Promotion करने से लोगों के दिमाग पे बहुत अच्छा साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ता है। रीजन है a promotion at a higher level may lead to a chain of promotions at lower levels in the organization में। हायर लेवल पे जब प्रमोशन होता है तो वो एक पूरी चेन एस्टेब्लिश करता है जो कि लोअर लेवल से जाती है। काइंड ऑफ सेंटेंस तो सही है। आप मुझे बताइए, कोई यहाँ पे बैठा हुआ था, इसको उठा के तुमने ऊपर वाले लेवल पे बिठा दिया क्योंकि ऊपर वाला रिटायर हो गया, तो अब ये वाली पोजीशन खाली हो गई, तो इसको कौन फिल करेगा? जो यहाँ बैठा होगा वो यहाँ आ जाएगा। फिर ये वाली पोजीशन खाली हो गई, इस पे जो बैठेगा वो यहाँ से उठ के आएगा। फिर ये वाली पोजीशन खाली हो गई, यहाँ पे जो बैठेगा वो उससे उठ के आएगा। तो इस तरह से पूरी चेन ही हो गई ना पूरे प्रमोशन की, सब लोगों को मौका मिल गया एक एक लेवल अप जाने का, जस्ट because उनके ऊपर वाली पोजीशन खाली होती गई। सो, दोनों ही सेंटेंसेस क्या सही हैं या गलत है? पहला बोल रहा है कि प्रमोशन से एक बहुत अच्छा साइकोलॉजिकल इंपैक्ट पड़ता है लोगों के माइंड पे, और दूसरा बोल रहा है कि भैया चेन ऑफ प्रमोशंस क्रिएट हो जाते हैं, लोअर लेवल्स तक चलती हैं। बताइए दोनों सेंटेंसेस करेक्ट हैं, इनकरेक्ट हैं? The answer is दोनों सेंटेंसेस करेक्ट हैं, तो ये वाले ऑप्शन हो नहीं सकते। पर क्या ऊपर दिए हुए दोनों सेंटेंसेस का कोई लिंक है? तो यस, बिल्कुल लिंक है। पूरा, पूरे ऑर्गेनाइजेशन पे एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट अच्छा पहुंचता है, क्योंकि एक का लेवल अप जाना पूरे सारे लेवल्स अप में कन्वर्ट हो जाता है। So yes, both assertion and reason दोनों ही सही हैं, और रीज़न में जो लिखी हुई चीज़ है वो सही एक्सप्लेनेशन है Assertion का। ओके, तो थर्टींथ का आंसर क्या हुआ? ए। चलिए फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें Assertion में ये बोलते हैं external recruitment is an economical source of recruitment. External recruitment जो होता है वो इकोनॉमिकल सोर्स है। इकोनॉमिकल सोर्स का मतलब होता है जो आपको बजट के विदिन पड़ता है, मतलब ज़्यादा भारी नहीं पड़ता, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं लगता। तो एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट सस्ता ऑप्शन है, in short they are saying. To recruit staff from external sources, advertising and processing of application is needed. अगर हमें स्टाफ को एक्सटर्नल सोर्स से रिक्रूट करना है तो हमें एडवर्टीजमेंट और प्रोसेसिंग पर खर्चा करना पड़ता है। तो नीचे वाले सेंटेंस में तो बिल्कुल अलग चीज़ दी हुई है, वो बोल रहे हैं कि भैया एक्सटर्नल सोर्स से आपको अगर पैसे वो करने हैं, स्टाफ लाना है, तो आपको बहुत सारा खर्चा करना पड़ेगा, जबकि ऊपर वाले सेंटेंस में दिया हुआ है कि ये तो इकोनॉमिकल है, तो ये तो कॉन्ट्राडिक्टरी हो गए, मतलब इसमें एक सेंटेंस तो गलत है, ये तो आंसर हो नहीं सकते इसके। कौन सा सेंटेंस गलत है? ऊपर वाला सेंटेंस गलत है, क्योंकि एक्सटर्नल सोर्स में काफ़ी खर्चा आता है, उसे हम इकोनॉमिकल सोर्स नहीं बोल सकते, बल्कि इंटरनल सोर्स जो होता है वो होता है हमारा इकोनॉमिकल, क्योंकि उसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आता। विद इन ऑर्गेनाइजेशन हम एक बंदे को पिक करके दूसरी पोजीशन पे बिठा देते हैं। तो पहले वाला सेंटेंस जो है वो गलत है ऑल टुगेदर। तो इसमें आंसर कहाँ से आएगा? यहाँ इन दोनों पॉइंट से आएगा। इन दोनों पॉइंट्स को अगर हम पढ़े तो ये बोलता है Assertion A is true but R is false. क्या ए सही है? नहीं, ए गलत है। तो लास्ट वाला ऑप्शन पढ़ते हैं, Assertion A is false but R is true. हाँ जी, ये वाला ऑप्शन करेक्ट है। तो D will be the correct option of question 14। D क्या है? सही उत्तर है क्वेश्चन 14 का। इसमें ये बोल रहे हैं कि Assertion में दिया हुआ सेंटेंस गलत है क्योंकि ये इकोनॉमिकल सोर्स बिल्कुल भी नहीं है, this is quite an expensive source, ठीक है, जबकि ये वाला सेंटेंस बिल्कुल सही है, बहुत सारा खर्चा आता है, इन्होंने कुछ खर्चे बता भी दिए हैं, तो रीज़न करेक्ट है लेकिन एक्सप्लेनेशन Assertion क्या है, गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, और ये Assertion Reason का लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद Subjective क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। तो क्या बोलता है ये देख लेते हैं। Assertion में ये बोलते हैं staffing function is pervasive. Staffing function is pervasive. अब मैं इसका एक्सप्लेनेशन नहीं दे रही हूँ, रीजन बीइंग, रीजन में जो लिखा हुआ है वो आप एकदम से फट से वो कर लेंगे guess. Staffing function is required only at top level. Staffing function सिर्फ टॉप लेवल का काम है, बाकी के लेवल्स का काम नहीं है। Staffing फंक्शन होता है क्या है? Appointing the right person at the right time at the right place, right. तो ये क्या सिर्फ टॉप मैनेजमेंट का काम है?
और ऊपर सेंटेंस में वो बोल रहे हैं staffing फंक्शन इज परवेसिव। चलो मैं फाइनली मतलब बता देती हूँ। परवेसिव का मतलब होता है जो हर लेवल पे एप्लीकेबल होता है। तो मतलब दोनों सेंटेंसेस असर्शन और रीजन में जो लिखे हुए हैं वो क्या है, कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। ऊपर और नीचे जो सेंटेंसेस लिखे हुए हैं वो क्या हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। तो अब आप ये पता लगाइए कि भैया दोनों अगर कॉन्ट्राडिक्टरी हैं तो एक सही होगा एक गलत होगा, मतलब ये तो आंसर हो नहीं सकते क्योंकि इनके अकॉर्डिंग तो दोनों ही सही हैं। अब आप मुझे बताइए staffing फंक्शन इज परवेसिव पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था कैरेक्टरिस्टिक्स में, फीचर्स में पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? बिल्कुल पढ़ा था। तो ए तो करेक्ट होगा ही होगा, लेकिन staffing फंक्शन सिर्फ टॉप मैनेजमेंट करता है? नहीं भाई, सब लोग करते हैं, तो मतलब आर फॉल्स है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी होगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी होगा। फिफ्टींथ का करेक्ट आंसर है सी। ठीक है, डन। तो Assertion Reason के पांच क्वेश्चन हमने देख लिया। I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं गई होगी। अब फाइनली हम क्वेश्चन सिक्सटीन की शुरुआत कर रहे हैं जो कि है हमारा Subjective Question. इसमें क्या बोलते हैं देख लेते हैं। सो क्वेश्चन 16 बोल रहा है explain briefly transfers and promotions as internal sources of recruitment. चलिए अब देखो, मैंने यहाँ पे आपके लिए बहुत ओपन एंडेड चीज़ें रखी हैं ना। मैंने आपको मार्क्स बताए हैं कि इस क्वेश्चन पे आपको कितने मार्क्स मिले हुए हैं कि आप वहाँ से जज करें कि मुझे कितना लिखना चाहिए ना। मैंने आपको वर्ड लिमिट दी है कि भैया मुझे इतने वर्ड लिमिट के अंदर अंदर ही आपका आंसर चाहिए। तो ये आपके लिए चॉइस पे छोड़ा है, आपकी चॉइस पे छोड़ा है कि आपको कितना आंसर लिखना है। यहाँ पे एट द सेम टाइम आपकी जजमेंट भी इस्तेमाल होगी कि कितना आंसर लिखना चाहिए ऐसे क्वेश्चन में। अब आप क्वेश्चन को एक बार फिर से रीड करो। इट सेज एक्सप्लेन ब्रीफली, मतलब ये आपसे चाह रहे हैं कि आप एक्सप्लेन तो करें लेकिन डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करें, ब्रीफली एक्सप्लेन करें। तो यहाँ से आपको जज कर लेना चाहिए कि क्वेश्चन में आपसे क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, कि वो आपसे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं या कम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो ये आपसे एक्सप्लेनेशन तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं लेकिन बहुत ही छोटी explanation. It says explain briefly transfers and promotions as internal sources of recruitment. Transfer और प्रमोशन दोनों ही इंटरनल सोर्सेज हैं हमारे रिक्रूटमेंट के। एक में हम यहाँ से इंसान उठाते हैं और दूसरी जगह ले जाते हैं, एक में हम यहाँ से इंसान उठाते हैं और यहाँ वाली जगह ले जाते हैं। ठीक है, दोनों ही इंटरनल सोर्स हैं। इंटरनल सोर्स बोले तो ऐसी रिक्रूटमेंट वे जिसमें आपको बाहर नहीं जाना पड़ता ऑर्गेनाइजेशन के, आपको विद इन ऑर्गेनाइजेशन एक इंसान मिल जाता है जिसकी मदद से आप अपनी वैकेंसी को फिल कर लेते हैं। सो, यहाँ पे दो चीज़ें आपको एक्सप्लेन करनी है। सबसे पहले तो मैं बता दूं मैं ऐसे क्वेश्चन में आपसे क्या एक्सपेक्ट करूंगी। आपको ऐसे क्वेश्चन में अपनी एक्सप्लेनेशन एक डायग्राम से स्टार्ट करनी चाहिए। फॉर से हम पहले ट्रांसफ़र के बारे में बात करते हैं, तो आपको ऐसा एक सेग्रीगेशन बनाना चाहिए। यहाँ लिखना चाहिए डिपार्टमेंट वन, यहाँ लिखना चाहिए डिपार्टमेंट टू। मैंने जो लाइव सेशन लिया था उसमें कुछ बच्चों ने मुझसे पूछा था कि मैम कैरेक्टर्स ड्रॉ कर सकते हैं, और मैंने बोला था हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं। तो यहाँ से आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पे आप एक कैरेक्टर ड्रॉ कर रहे हैं और इस यहाँ पे हम नहीं, चलो इसी इंसान को हमें क्योंकि वहाँ पे ले जाना है तो हम क्या करेंगे, डिपार्टमेंट वन से डिपार्टमेंट टू में ले जा रहे हैं। तो दिस इज कॉल्ड ट्रांसफ़र। एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में लेके जाना इज नोन एज ट्रांसफ़र। वहीं पे अगर हम प्रमोशन की बात करें तो हम कुछ ऐसे करेंगे कि एक इंसान है, ठीक है, इस लेवल पे है, ये अभी पोस्ट स्मॉल पे बैठा हुआ है, इस इंसान को पोस्ट लार्ज या बिग पे लेके जाना है, तो हम इसे ऐसे लेके जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले तो आप यही करेंगे अपने आंसर में कि पहले ट्रांसफ़र को इस तरह से एक्सप्लेन करेंगे, प्रमोशन को इस तरह से एक्सप्लेन करेंगे और उसके बाद अपना एक्सप्लेनेशन जो भी लिखना है ब्रीफ वाला वो लिखेंगे। ये पता है सबसे बेस्ट तरीका होगा, क्योंकि आपका ना जैसे ये पूरा सेटिंग देखेगा ना एग्जामिनर, वो वही खुश हो जाएगा, उसको लगेगा वाह यार कितना बढ़िया कर रहा है, मतलब कितना सही बनाया है इस बच्चे ने, इसकी कॉन्सेप्ट कितनी क्लियर है। पहले तो स्क्रीनशॉट लो इस चीज़ का फट से, ठीक है। अब मैं इसे रब कर रही हूँ। उसके बाद, इसके बाद आपको क्या लिखना है वो मैं आपको बताती हूँ। इसके बाद आपको ट्रांसफ़र और प्रमोशन के बारे में लिखना है, हाईलाइट करना है पहले तो जिस किसी चीज़ के बारे में लिख रहे हो, या तो हाईलाइट करो, अंडरलाइन करो, डिफरेंट कलर पेन से लिखो, जैसे भी लिखना है वैसे लिखो। मतलब ब्लू से तुम नॉर्मली लिख रहे हो तो ब्लैक से लिख देना ये चीज़। It says job vacancies are filled through transfers by transferring qualified personnel from one department of the organization to the department where the vacancy exists. एक डिपार्टमेंट से उठा के दूसरे डिपार्टमेंट में लेके जाना जहाँ पे वैकेंसी एग्जिस्ट करती है। Transfer is a horizontal process. अच्छा, यहाँ एक और चीज़ बता देती हूँ कि आप पैराग्राफ में ना लिख के पॉइंटर्स में अगर लिखेंगे तो बहुत बेहतरीन लगेगा, ठीक है। पैराग्राफ में ना लिख के अगर आप पॉइंटर्स में लिखेंगे तो बहुत बेह-, बेहतरीन लगेगा, ठीक है। तो ये transfer is a horizontal process, ये अगर आप नेक्स्ट लाइन में लिखोगे अगर अल-, अलग से पॉइंटर बना के, वो बहुत अच्छा लगेगा। In which employees that are transferred are rarely given new duties to employment position, hence the nature and type of job remains the same. ये लाइन लिखने की आपको आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो बस ये दो लाइनें लिखो, बहुत अच्छा आंसर होगा।
Promotion. Promotion means when an employee is being placed at a position of increased responsibility and authority. जब किसी को एक इंक्रीज पोजीशन और अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी जाती है तो उसे बोला जाता है प्रमोशन, ठीक है। Promotion and career planning is important. Promotions and transfer among current employees can be an excellent source of new hires. And then it says promotion refers to an employee being promoted to a higher position with increased status, compensation and responsibility. अच्छा, ये वाली लाइन स्किप कर देना, ठीक है, डोंट राइट दिस लाइन। मैं एक बार, अ, डिलीट कर देती हूँ कौन कौन सी लाइन मुझे नहीं चाहिए। ये वाली लाइन काटना, ठीक है, आ, ये वाली लाइन भी काट देना, सिर्फ ये हॉरिजॉन्टल प्रोसेस बस इतना लिखना, ओके। और यहाँ लिखना promotions and transfer among, uh, current employees is source of new hires, ये वाली लाइन हटा देना, करियर प्लानिंग वाली लाइन हटा देना, ठीक है। इतना होना चाहिए तुम्हारा आंसर, ठीक है। तो ये मैंने क्यों लाइनें इंसर्ट की हैं, ताकि आपको एक जजमेंट मिले कि अगर आप एग्जैक्टली बुक वाला टीप रहे हैं, बुक वाला लिख रहे हैं, तो वो नहीं चाहिए, चलेगा। मतलब जो लाइनें नहीं रिक्वायर्ड है उनको हटाओ ना, क्या ज़रूरत है। हमने डायग्राम बना दिया ना, डायग्राम से अच्छे से पिक्चर क्लियर हो गए, तो आपको फालतू की लाइनें क्यों लिखनी है। सो ये लाइनें स्किप करके बाकी का portion you can write in your answer, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 16, ट्रांसफर्स और प्रमोशन में नॉट डिफरेंसेस पूछे हैं इन्होंने, बस इन्होंने ये पूछा है कि ये दोनों कॉन्सेप्ट क्या होती हैं, उनको एक्सप्लेन करना था ब्रीफली, हमने कर दिया explain briefly and at the same time with मतलब हमने एक डायग्राम भी बनाया इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए। एंड इसी के साथ हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर 17। ये बोलता है explain briefly casual callers and labour contractors as external sources of recruitment. यहाँ भी आपको एक्सप्लेन करना है लेकिन ब्रीफली कि कैजुअल कॉलर्स और लेबर कॉन्ट्रैक्टर्स जो एक्सटर्नल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट है, मतलब हम बाहर से ढूंढ के लाते हैं जब टैलेंट अपनी वैकेंसीज को फुलफिल करने के लिए, वो उनका क्या मतलब है, ठीक है। तो दोनों को थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का हम एक्सप्लेन करेंगे। इट सेज पहले तो इन्होंने कैजुअल कॉलर लिख दिया, ठीक है, उसको हाईलाइट कर दिया, आपको बिल, बिल्कुल कुछ ऐसा ही करना था, ठीक है, यही करना है आपको भी कि हाईलाइटिंग ज़रूर करनी है अपने आंसर में कि आप किस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहे हो पहले, क्योंकि दो टर्म्स पूछी गई हैं। सो कैजुअल कॉलर्स में they say many reputable businesses maintain a database of uninvited applicants in their offices. It approaches them as vacancies exist and persuades them to apply for the positions available. This list can be screened and the best candidate is selected. ये बोल रहे हैं कि भैया देखो, कई बार क्या होता है कंपनीज ना अपने यहाँ पे डेटाबेस बनाते हैं, उन सारे रिज्यूमेस को मिला के जो उनके पास आए थे लेकिन उस टाइम उन्हें हायर नहीं किया जा पा रहा था, मतलब किसी और को हायर कर लिया गया था लेकिन वो इक्वली गुड थे। या फिर कई बार ऐसे भी होता है वैकेंसी नहीं होती बट रिज्यूमे आ जाते हैं, तो उन सब रिज्यूमेस को स्टोर करके रखते हैं अपने डेटाबेस में कंपनी वाले, ताकि जब भी कोई नई वैकेंसी आए उस डेटाबेस से कोई बंदा उठाए और उस वैकेंसी को फुलफिल कर दे। तो कैजुअल कॉलर्स का मतलब यही होता है कि भैया डेटाबेस मेंटेन करना और डेटाबेस में से ही आप क्या करोगे, निकालोगे किसी का भी रेज्यूमे और जो भी वैकेंसी उसके लिए सूटेबल आएगी जिस टाइम पे भी उसको उस पर बिठा दोगे। वेयर एज लेबर कॉन्ट्रैक्टर में क्या होता है, यहाँ पे होता है एक कॉन्ट्रैक्टर जो कि लेबर को अपने अंडर रखता है और जब भी किसी फर्म, किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी इंसान को ज़रूरत होती है लेबर की, तो ये कॉन्ट्रैक्टर को वो क्या करते हैं, कॉन्टैक्ट करते हैं कि भैया देखो तुम्हारे अंडर बहुत सारी लेबर है, तुम प्लीज़ उन्हें लेके आ सकते हो because हमारे यहाँ पे बहुत सारा काम है। ठेकेदार बोले जाता है इन्हें। तो इस तरीके से ये भी अपने अंडर के लेबर को लेके जाता है और उनसे काम लेता है और सामने वाले से कॉन्ट्रैक्ट पूरा करता है। So it says Employers turn to labor contractors to hire low-skilled workers or laborers. Labor contractor keep in close contact with the laborers and the other workers and they call them for work as and when needed. Labor contractor हमेशा लेबर के साथ कांटेक्ट में रहता है, उसको पता होता है कि भैया आ, कभी भी काम आ सकता है तो इनकी मुझे ज़रूरत होएगी, तो जैसे ही काम आता है वो उनको फट से कांटेक्ट करते हैं कि बेटा काम आ गया अब तुम आ जाओ, अपना you know फालतू चीज़ें छोड़ के, और फिर वो आ जाते हैं, वो वहाँ पे काम करने लग जाते हैं। दे गेट डेली वेजेस पे कुछ ना कुछ एंड इस कॉन्ट्रैक्टर को भी बीच में कमीशन खाने का मौका मिल जाता है। ठीक है, तो बहुत ही सरल लैंग्वेज में यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। देखो अब मैं I am not saying कि तुम्हें एग्जैक्टली सेम वे में लिखना था, लेकिन कॉन्सेप्ट तो वही सेम ही है ना, मतलब मीनिंग तो दोनों का सेम ही है ना, तो वो उतना मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ तुम पूरा करोगे। ठीक है, इसके अलावा अगर तुम्हें लग रहा है कि हाँ मुझे थोड़ा सा चेक कराने की ज़रूरत है, मुझे अपनी ग्रामर पे वर्क करने की ज़रूरत है, मुझे अपनी इंग्लिश इंप्रूव करने की ज़रूरत है, माइट भी तुम जो लिख रहे हो तुम दूसरे दिन खुद ही अगर वो पढ़ो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा तुमने क्या लिखा, तो फिर इन सब चीज़ों को हम थोड़ा सा you know दूर कर सकते हैं, इन सब प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। कैसे? राइटिंग प्रैक्टिस से। तो राइटिंग प्रैक्टिस करते जाओ करते जाओ, एक टाइम आएगा जब तुम्हारी इंग्लिश भी इंप्रूव हो जाएगी, जब तुम्हारी you know लिखने का तरीका भी इंप्रूव हो जाएगा, ग्रामर भी इंप्रूव हो जाएगी, सब इंप्रूव हो जाएगा। चेक करवाना है तो एक बार टेलीग्राम पे भेज देना, जैसे कि मैंने पहले भी तुम्हें बताया। ओके, चलो इसी बात पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। ये बोल रहा है explain why staffing is considered as the most important part of human resource management. क्यों आपको लगता है कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट staffing है? पहले इसके लिए तो तुम्हें ये पता होना चाहिए staffing is different from human resource management. हमने दोनों के डिफरेंसेस बहुत अच्छे तरीके से पढ़े थे इस चैप्टर में, जब भी हमने ये चैप्टर कंप्लीट किया था। नहीं देखे हैं तो प्लीज जाके देख लीजिए, पता होना चाहिए एचआरएम और staffing में क्या डिफरेंस होता है। प्लस एक चीज और बोल रही हूँ, बहुत ध्यान से सुनना, कान खोल के सुनना।
कि जितने भी चैप्टर्स तुम्हारे टर्म टू में आ रहे हैं, जितने भी चैप्टर्स तुम्हारे पेपर में आने वाले हैं, हर चैप्टर के जो डिफरेंस बिटवीन वाले क्वेश्चंस है ना, डिफरेंस बिटवीन वाले टॉपिक्स है ना, उनको बहुत ही अच्छे से पढ़ के जाना, क्योंकि पेपर में हमेशा ऐसा देखा गया है एक नहीं तो दो डिफरेंस बिटवीन ज़रूर पूछे जाते हैं, दो नहीं तो एक डिफरेंस बिटवीन ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है। तो सारे डिफरेंस बिटवीन बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है ये एक ऐसा पोर्शन होता है पेपर का जहाँ पे आप एग्जाम्स मार्क्स फैच कर सकते हो, क्योंकि इनमें ज़्यादा पोर्शन लिखना भी नहीं होता, बस आपको डिफरेंस समझने की ज़रूरत है और उसके बाद तुम पूरा ऐसे फट फट एक्सप्लेनेशन लिखोगे और तुम्हें पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। तो काफ़ी you know scoring चीज़ हो जाती है डिफरेंस बिटवीन, तो थोड़ा सा उस पर वर्क कर लेना। ओके, सो आंसर कुछ इस तरह से है, जैसे Staffing is the most important part of HRM as it develops and manages the human element of the enterprise, considering their knowledge, skill, creativity, talents and potentials for contributing towards the organizational objectives. आप मुझे बताइए, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो इस वर्ल्ड में आती है, इस दुनिया में क्रिएट की जाती है, क्या वो विदाउट ह्यूमन बींग्स चल सकती है? तुम बोलो कि हाँ हमारी तो कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री है तो यहाँ पे सिर्फ मशीनरी से काम होता है। चलो हम मानते हैं सारा काम तुम्हारे यहाँ पे मशीनरी से होता होगा, लेकिन उस मशीन को ऑन कौन करता है? ह्यूमन बीइंग करते हैं ना। उसको मॉनिटर कौन करता है कि सब सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ह्यूमन बीइंग करता है ना भैया। मशीनरीज के साथ तो अक्सर देखा गया है तो बीच में खराब हो जाती हैं, कभी कुछ हो जाता है, कभी सड़ जाती है, कभी कुछ हो जाता है। तो ऐसे में को, कोई इंसान तो होना चाहिए ना सारी मॉनिटरिंग करने के लिए। अगर तुम सारी जगह रोबोट्स भी लगा दो ना, उसके बाद भी तुम्हारी सारी प्रॉब्लम्स ठीक नहीं हो पाएंगे unless and until there be a person who is a normal natural human being, ठीक है। तो natural human beings, natural human beings क्या मतलब, ह्यूमन बींग्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। और staffing क्या करती है, उसी पर्टिकुलर चीज़ पे काम करती है, वो ढूंढ के लाती है ऐसे टैलेंट्स, ऐसे लोग जिनकी स्किल्स, नॉलेज और क्रिएटिविटी ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स को कंप्लीट करने के लिए इस्तेमाल हो सकती है। तो ऐसे लोगों को ढूंढना staffing का पार्ट होता है। As a result of it HRM का बेस्ट पार्ट जो होता है वो staffing होता है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है staffing होता है। It functions within the scope of human resource department, ठीक है। अब आप लिखने का वो देख रहे हो तरीका, इन्होंने पहले एक छोटा सा पैराग्राफ बनाया है, ठीक है, उसके बाद दूसरा पैराग्राफ बनाया। आप चाहो तो इस पैराग्राफ को भी आप आधे से डिवाइड कर सकते हो, लेकिन एक बार कंटेंट पढ़ लेते हैं। अगर बात ऐसी है कि वो एक ही पैराग्राफ में लिखने लायक थी तो फिर आप उसको बाइफर्केशन नहीं कर सकते, सेग्रीगेशन नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि हाँ इसमें दो अलग अलग बातें बोली गई हैं तो उसको दो पैराग्राफ्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। It says human resource management involves determining the organization's need for human resources, recruiting and selecting the best employees, developing, providing compensation and rewarding the employees. It also includes activities related or liaison with the government, trade unions, etc. Staffing is an inherent part of human resource management, which can be made more clear by analyzing this example. When the above stated function are carried out at a small scale in a small organization by every manager, we call it staffing function, and when these functions are performed at large scale in a big organization, there is okay.
इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने सिर्फ एक डिफरेंस लिखा है staffing और एचआरएम के बीच में। मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आपको पता होना चाहिए staffing और ये किस तरह से एक दूसरे से डिफरेंट है। तो what they are saying is, मैं थोड़ा सा बैक कर देती हूँ ताकि मुझे स्पेस मिल जाए। ये बोल रहे हैं जब एक छोटी ऑर्गेनाइजेशन होती है ना और उसमें ह्यूमन रिसोर्स देखने वाला इंसान होता है, मतलब ह्यूमन बींग्स को देखने वाला इंसान होता है, तो इस पर्टिकुलर चीज़ को बोल देते हैं staffing. ठीक है, ये क्या है, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन है। लेकिन जब एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है, लार्ज ऑर्गेनाइजेशन होती है और उसमें अलग से एक डिपार्टमेंट क्रिएट किया जाता है, तो उसे बोला जाता है ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट। क्या समझे? छोटी ऑर्गेनाइजेशन अगर वही नेचर का काम कर रही है वो staffing के लाई जाएगी, ह्यूमन रिसोर्स के बारे में सोच रही है, और वही जगह अगर लार्ज ऑर्गेनाइजेशन है और अलग से एक डिपार्टमेंट बन जाता है, थोड़े से रोल्स इंक्रीज हो जाते हैं कि सेटिस्फैक्शन की तरफ भी ध्यान देते हैं, इसकी तरफ भी ध्यान देते हैं, उसकी तरफ भी ध्यान देते हैं, तो उसे हम एचआर डिपार्टमेंट बोल देते हैं। बात दोनों में सेम ही है, लेकिन लेवल्स का डिफरेंस आ गया है, एक दो फंक्शंस का डिफरेंस आ गया है। ठीक है, तो इस तरह से ये एक दूसरे से रिलेटेड बट स्टिल डिफरेंट है, और ये इन्होंने एक डिफरेंस बिटवीन का पॉइंट बता दिया है। And at the same time they are saying कि एचआर डिपार्टमेंट कहीं ना कहीं अपने यहाँ पे staffing फंक्शन भी करता है, तो staffing is kind of a part of HR department's work. एक इनका काम staffing भी रहता है। ठीक है, तो staffing थोड़ा नैरोअर टर्म है, वेयर एस एचआरडी एक मतलब एचआरएम थोड़ा, अ, ब्रॉडर टर्म है। ठीक है, चलिए ओके, मुझे नहीं लगता इसमें सारी चीज़ें लिखने लायक थी। आप, अ, इसको यहाँ से कहाँ से कट कर सकते हैं, ये वाला पोर्शन कट कर सकते हैं, this wasn't required as such. ठीक है, तो इतना पोर्शन आप कट कर सकते हैं, बाकी आप लिख दीजिए, सही है। चलिए स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। Now let's move to next question. And mind you, मुझे ना, अ, लाइव में ना दो तीन बच्चों ने बोला था मैम लर्न कैसे करें, बड़े-बड़े क्वेश्चंस को लर्न कैसे किया जा सकता है। तो बेटा प्लीज़ कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना। मैं आपको स्क्रीनशॉट लेने का टाइम इसलिए देती हूँ ताकि आप एक बार अपने रेफरेंस के लिए पढ़ सके, ना कि उसे कॉपी पेस्ट करें। I do not want anybody to copy paste the items which are written on this slide, क्योंकि मैं चाहती हूँ आप खुद का लिखें। जब आप खुद का लिखते हैं ना तो वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होता है, वो ज़्यादा इंप्रेसिव होता है, आपको ज़्यादा मार्क्स मिल पाते हैं। ठीक है, चलिए नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, explain the process of staffing. आपको staffing की प्रोसेस को एक्सप्लेन करना है। ठीक है, आ, क्या होगा इसका आंसर?
देखिए अभी तक मैनेजमेंट के जितने भी फंक्शंस हमने पढ़े ना, सब में प्रोसेस का तो मैंने आपको बोला ही है कि रट के जाना, चाहे वो प्लानिंग चैप्टर हो, ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर हो, staffing हो, कंट्रोलिंग हो, डायरेक्टिंग हो, कोई भी हो, हर किसी की प्रोसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस पर तो बहुत अच्छी पकड़ होनी चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ प्रोसेस लिखने का तरीका क्या होता है। सबसे पहले आपको प्रोसेस में फ्लो चार्ट बनाना चाहिए कि देखो पहले ये स्टेप होता है, फिर उसके बाद ये स्टेप आता है, फिर उसके बाद ये स्टेप आता है, देन दिस स्टेप, देन ये दो चीज़ों में कन्वर्ट हो सकता है, फिर उसके बाद गाड़ी ऐसे बढ़ेगी। तो आपको पूरा फ्लो चार्ट बनाना चाहिए और उसके बाद आपको एक्सप्लेनेशन पार्ट स्टार्ट करना चाहिए। थोड़ा सा मार्क्स देख लेना, ये ओपन एंडेड था तो इसमें मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप अच्छे से लिखेंगे प्रॉपरली, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए बनाए गए हैं ये टेस्ट पेपर आपके। लेकिन अगर ये क्वेश्चन तीन मार्क्स में आता है तो फ्लो चार्ट में अच्छे से लिख के उसके बाद आप एक्सप्लेनेशन में थोड़ा सा हल्के में एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। लेकिन फ्लो चार्ट तो बनाना ही बनाना है, इसके बिना तुम्हारा आंसर ना बिल्कुल कंप्लीट नहीं लगेगा। और कहीं ना कहीं ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी नेचर की चीज़ होती है कि भैया तुमने एक बार बता दिया ऐसे एरो एरो लगा के ये इसके बाद ये होगा, इसके बाद ये होगा, तो इससे क्या होगा, तुम्हारा कॉन्सेप्ट पूरा सामने वाले के दिमाग में बैठ भी जाएगा, एट द सेम टाइम तुम्हारा थोड़ा टाइम भी सेव हो जाएगा, तुम्हें पूरा एक्सप्लेनेशन लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बात करें staffing की प्रोसेस के बारे में तो देखिए फर्स्ट है इसमें estimating man power requirement. It says it refers to finding out the number of persons और employees and type of employees needed in the organisation in near future. As both overstaffing and understaffing are undesirable, the manager tries to find out the manpower requirement. By okay, so they are saying कि भैया देखो जितने की आवश्यकता हो उतना ही होना चाहिए। जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में हम देखते हैं कि भैया जितने पैसे एक्चुअली ज़रूरी हैं हमारे लिए, हमारी जेब में उतने पैसे होने चाहिए। अगर कम होंगे वो भी डिफिकल्ट टाइम है आपके लिए, अगर ज़्यादा होंगे तो वो भी बेकार चीज़ है आपके लिए, क्योंकि आपके फंड्स आइडली पड़े हुए हैं जिसका कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा है। सो, कहने का मतलब ये है कि जब भी आप कोई भी चीज़ कर रहे होते हैं प्लीज़ इंश्योर करिए आप ऑप्टिमम लेवल मेंटेन करें, ना वो अंडर होना चाहिए ना वो ओवर होना चाहिए। Staffing के साथ भी सेम चीज़ है, ह्यूमन रिसोर्स की रिक्वायरमेंट है तो आपको पता होना चाहिए कितने लोग लगेंगे इस पर्टिकुलर काम को कंप्लीट करने के लिए, ताकि ना आप ज़्यादा हायर कर लो ना आप कम हायर करो, ठीक है। तो staffing में हम पहले तो यही करते हैं कि मैन पावर रिक्वायरमेंट देखते हैं कि भैया कितने लोग लगेंगे। इसके लिए हम कुछ एनालिसिस करते हैं, जैसे कि वर्कलोड एनालिसिस, वर्कफोर्स एनालिसिस। कहने का मतलब है वर्कलोड में हम ये देखते हैं कि कितना काम है और इस काम को करने के लिए कितने लोग लगेंगे।
Finding the number and type of employees required to perform various jobs, कितने लोग उस पर्टिकुलर काम को करने में लगेंगे और किस नेचर के लोग लगेंगे, मतलब काम पे भी तो डिपेंडेंट होगा ना कि वो हाथ से करने वाला काम है, स्किल जॉब है या दिमाग वाली जॉब है, क्या है एग्जैक्टली। तो वर्कलोड एनालिसिस में हम काम देखते हैं, काम को करने के लिए किस नेचर का इंसान लगेगा और कितने इंसान लगेंगे ये देखा जाता है। वेयर एज वर्कफोर्स एनालिसिस में हम देखते हैं कि अभी हमारे पास एग्जिस्टिंग वर्कफोर्स कितनी है और हमें और कितने लाने की आवश्यकता है, मतलब आज की डेट में हमारे यहाँ पे कितनी वर्कफोर्स है वो हम इस पर्टिकुलर चीज़, इस पर्टिकुलर एनालिसिस से पता लगाते हैं। फिर हम करते हैं दोनों को कंपेयर कि भैया वर्कलोड में हमें पता लगा थाउजेंड लोग लगेंगे, ठीक है, और वर्कफोर्स में हमें पता लगा कि 900 हमारे पास ऑलरेडी हैं, तो हमें समझ में आ गया 100 हमें और हायर करने की आवश्यकता है। और अगर मान लीजिए हमें वर्कफोर्स में पता लगा कि थाउजेंड टेन हंड्रेड हैं, तो ऐसे में 100 एक्स्ट्रा है तो वो निकालने की ज़रूरत है। दोनों को कंपेयर करने से पर्टिकुलर फिगर हमें पता चल जाएगी। तो पहला स्टेप क्या रहेगा, एस्टिमेट करना कि मैन पावर रिक्वायरमेंट एग्जैक्टली है कितनी। सेकेंड है रिक्रूटमेंट। यहाँ पे हम लोगों को मौका देते हैं कि आप आइए हमारे यहाँ पे अप्लाई कीजिए, मतलब हमारे यहाँ पे वैकेंसी है, आप आके अप्लाई कीजिए। So it says it refers to the process of inducing the people to apply for the job in the organization. After accessing the number and type of required employees, the manager tries to get greater number of applicants for the job so that the organization can select better candidates. Third है सिलेक्शन। ये बोलते हैं यहाँ पे हम फाइनली वो पूरी प्रोसेस करते हैं जहाँ पे हम एक बंदे को शॉर्टलिस्ट कर सके out of all the persons available, ठीक है। तो basically it refers to choosing the most suitable candidate to fill the vacant position. जितने भी कैंडिडेट्स आए हुए उनमें से बेस्ट वाला सेलेक्ट करना सिलेक्शन का पार्ट होता है। प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन, अब आपने बेस्ट वाला सेलेक्ट कर लिया, अब आगे क्या होगा, अब आगे उसको अपने ऑर्गेनाइजेशन में लाके ऑर्गेनाइजेशन के लोगों के साथ या फिर ऑर्गेनाइजेशन के साथ उसे फेमिलियर बनाना होगा, तो उसका ओरिएंटेशन चलेगा, लोगों के साथ बातचीत करेगा वो, उसकी बातचीत करवाई जाएगी, बताया जाएगा तुम्हें कहाँ किसको रिपोर्ट करना है, कहाँ बैठना है, तुम्हारी सिटिंग अरेंजमेंट क्या होगी, ये कैंटीन है, ये ऐसे दिखती है, यहाँ पे फ्री का खाना मिलता है। तो ये पूरा का पूरा फैमिलियर, मतलब थोड़ा सा फैमिलियर बनाने के लिए किया जाता है। देन है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। अब देखो वो इंसान आ गया, जॉब पोजीशन पे बैठ गया, सब हो गया, अब ये तो है नहीं कि उसको ऐसे ही छोड़ देंगे, थोड़े थोड़े टाइम में उसको कुछ कुछ नया सिखाने को देंगे, देंगे ना, ताकि वो पर्सनल ग्रोथ भी कर सके एज वेल एज ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी एक बेटर असेट बन सके, राइट। तो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट में हम इंश्योर करते हैं कि वो इंसान थोड़ा सा यू नो उसके ऊपर वर्क किया जाए और उसको और बेहतरीन बनाया जाए। परफॉर्मेंस अप्रेजल, यहाँ पे चेक किया जाता है कि how that particular person is performing. If he is performing nicely तो उसको रिवॉर्ड दिए जाते हैं, if he is not performing well तो फिर उसको you know ultimatum या फिर उसको कैसे आप सुधार ला सकते हैं, ऐसे सजेशन एडवाइसेस दिए जाते हैं।
Promotion and career planning, जैसे कि मैंने बताया परफॉर्मेंस अप्रेजल में जैसे ही हम परफॉर्मेंस एनालाइज करते हैं उसके बाद हमें पता लगता है कि इसमें बहुत क्षमता है, इसको और एक बेटर पोजीशन पे बिठाना चाहिए, तो हम उसे प्रमोट करके एक बेटर पोजीशन पे बिठा देते हैं और करियर वाइज भी उसकी एनहेंसमेंट करते हैं। हो सकता है हम उसका पैकेज बढ़ा दें, हो सकता है हम उसका वर्कलोड बढ़ाएं और साथ ही साथ उसको एडिशनल पर्क्स वगैरह देना स्टार्ट कर दें, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे आती हैं। And then compensation, it refers to the price of the job. ये बोलते हैं कि हर बंदा जो आप यहाँ पे अपने यहाँ पे हायर करते हो वो जो आपको काम देता है उसके बदले में आपको उसको पेमेंट भी देनी रहती है, राइट। तो compensation is nothing, just the payment that you are giving to the other person just because he is working under you. तो पेमेंट, सैलरी, वेजेस, कोई भी वर्ड में बोलो, लेकिन कॉम्पनसेशन इज बेसिकली उसके काम के किए गए, मतलब उसके काम किए, उसका किए गए काम का पैसा। हाँ, दैट्स परफेक्ट, ठीक है। तो कॉम्पनसेशन ये लास्ट पार्ट है। सो, ये है पूरी आपकी staffing की प्रोसेस। तो यहाँ पे फ्लो चार्ट कैसे बनना चाहिए था, सबसे पहले एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट, और उसमें आपको स्पेशल मेंशन करना चाहिए था वर्कलोड एनालिसिस और वर्कफोर्स एनालिसिस का, एंड then उसके बाद स्टेप वाइज ये सारे लिखने चाहिए थे। एक बार फिर से रिवाइज कराऊं तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन में कितने लोगों की आवश्यकता है, मतलब नया जो काम आ रहा है उसके अकॉर्डिंग कितने लोग ऑलरेडी हैं और कितने लोग और लगेंगे, ठीक है। सबसे पहले यही मेजर किया जाता है। उसके बाद लोगों को बताया जाता है कि हमारे यहाँ पे वैकेंसी है, फिर वो लोग आते हैं, अप्लाई करते हैं, आप उनमें से टेस्टिंग करते हैं और बेस्ट वन सेलेक्ट करते हैं, फिर आप उसे प्लेस कराते हैं और थोड़ा सा ऑर्गेनाइजेशन से फेमिलियर बनाते हैं। देन उसकी ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट होती है ताकि उसकी पर्सनल ग्रोथ भी हो सके एज वेल एज ऑर्गेनाइजेशन के लिए वो बेटर असेट बन सके। देन परफॉर्मेंस अप्रेजल होती है जिसमें हम उसकी परफॉर्मेंस को एनालाइज करते हैं कि भैया कैसे परफॉर्म कर रहा है, अच्छा कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वर्क करवाने की जरूरत है और एक्स्ट्रा, या फिर he you know like doing good. अगर वो अच्छा काम कर रहा होता है तो उसे प्रमोट किया जाता है, उसको करियर अपॉर्चुनिटीज़ और बेटर दी जाती हैं। एंड कॉम्पनसेशन तो दिया ही जाता है। Compensation is basically the price that you are paying him for the job he is doing for you, ठीक है। तो इस तरह से पूरी staffing प्रोसेस चलती है। That's quite an easy process, तो इसको ज़्यादा you know तामझाम नहीं है इसमें, आराम से आपका फ्लो चार्ट भी बनेगा, एक्सप्लेनेशन भी बनेगी। एक्सप्लेनेशन खुद के शब्दों में होना चाहिए, बहुत सिंपल पॉइंट्स है, ठीक है। चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो एक बार रेफरेंस के लिए। Second slide, third slide, done. चलें आगे। ओके, सो अब आ गया है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ये क्या बोल रहा है? Which function of management helps in obtaining right people and putting them on the right jobs? Explain any five points of importance of this function. Wow, this is an you know better uh, way of asking question. यहाँ पे इन्होंने डायरेक्टली नहीं बोला आपको कि staffing के बारे में बताओ, staffing के इंपॉर्टेंस के बारे में बताओ, ये वो, वो नहीं। इन्होंने बहुत ही इनडायरेक्ट वे से पिक किया है क्वेश्चन कि भैया मैनेजमेंट के उस फंक्शन के बारे में बताओ जो कि राइट इंसान को राइट समय पे राइट पोजीशन पे बिठाने के लिए बात करता है, और साथ ही साथ उस फंक्शन के पांच इंपॉर्टेंस के पॉइंट भी बताओ।
तो पहला क्वेश्चन का आंसर अगर तुम्हें पता होगा तभी तुम सेकंड क्वेश्चन के आंसर कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। अगर तुम्हें नहीं पता कि मैनेजमेंट का वो कौन सा फंक्शन होता है जो right person right place at the right time पे फोकस करता है, तो तुम्हें यही नहीं पता चलेगा कि तुम्हें इंपॉर्टेंस किस पॉइंट के लिखना है। यहाँ तो मैंने खुद ही तुम्हें बता दिया कि ये staffing के बारे में बात कर रहे हैं, रीजन बीइंग मुझे पता है भैया टेस्ट पेपर किसका है, staffing चैप्टर का, आपको भी पता है, तो आपको पता ही होगा कि भैया इसमें क्या आंसर लिखना है। लेकिन ये दिक्कत तब जाएगी जब आप मिसलेनियस क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होगे, जो कि आप बहुत ही जल्दी करोगे आगे आने वाले समय में, ठीक है। तो आपको बताना है कि मैनेजमेंट का कौन सा फंक्शन है जो राइट पर्सन को राइट जॉब पे हायर करने के बारे में बात करता है, और उसके पांच पॉइंट्स बोलने हैं, तो मतलब आपको staffing और उसके इंपॉर्टेंस को एक्सप्लेन करना है। So first है staffing function of management helps in obtaining right people and putting them on the right jobs. Staffing वो फंक्शन है मैनेजमेंट का जो राइट पर्सन को राइट जॉब पे बिठाने के बारे में बात करता है। और अगर उसके इंपॉर्टेंस की बात करें तो according to Koontz and O'Donnell, Uh, the managerial function of staffing involves manning the organizational structure through proper and effective selection, appraisal and development of personnel to fill the roles designed into the structure. Staffing function of management helps in uh, obtaining right people and putting them in the right job. First इसका है proper staffing ensures the following benefits to the organization. Obtaining competent personnel in our organization, there is a need for the people to perform. अच्छा, I guess this portion wasn't required. ये लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, इतना वाला पोर्शन आप काट सकते हो बहुत आराम से, ये फालतू लिखा हुआ है। डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे कि कॉम्पिटेंट पर्सनल को आप you know organisation में लाने के लिए सक्षम हो पाते हो staffing प्रोसेस से। देखिए अब ऐसा तो है नहीं कि भैया को हमारे यहाँ पे लोगों की कमी है, इंडिया में लोग तो भर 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 के हैं और हमारे यहाँ पे पॉपुलेशन, मतलब अभी मैं थोड़े दिन पहले न्यूज़ में देख रही थी जब वो रशिया और यूक्रेन का कुछ ज़्यादा ही हैवी वे में चल रहा था, वैसे तो अभी भी चल रहा है लेकिन हैवी वे में चल रहा था, तो कितने इंडियंस वहाँ से आ रहे थे, कितने इंडियन स्टूडेंट्स वहाँ से आ रहे थे। तो मुझे देख के ये हो रहा था कि यूक्रेन में भी इंडिया के इतने लोग बसे हुए हैं। एंड then I search कि इंडिया के लोग कहाँ कहाँ गए हुए हैं वर्ल्ड में, क्योंकि हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि या तो यूएसए चले जाएंगे इंडियंस, या कनाडा चले जाएंगे, या ऑस्ट्रेलिया चले जाएंगे, थोड़ा सा न्यूजीलैंड तक पहुंच जाएंगे, इसके आगे हम तो बढ़ते ही नहीं है कि भैया इसके अलावा भी कहीं जा सकते हैं। लेकिन लोग तो युगांडा, यूक्रेन और पता नहीं कहाँ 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 गए हुए हैं, और वो भी अच्छी तादाद में। ऐसा नहीं है मतलब दस दस हजार तो हम ऐसे ही हर कंट्री में अपने यहाँ की पॉपुलेशन दे के बैठे हुए हैं, आप ऐसे मान के रखो लाख लाख, मतलब यूएसए और कनाडा की तुम बात ही मत करो, मतलब ऐसा लगता है कि एक आधा स्टेट हमने वहां पे शिफ्ट कर दिया अपना, मतलब काइंड ऑफ अगर इंडियंस चाहे ना तो उसमें एक टेरिटरी अपनी पूरी बना सकते हैं, इतना मतलब इंडिया ने इतनी पॉपुलेशन लोगों को ऐसे दान दी हुई है। तो अब हर एक नेशन, मतलब ऐसा, मतलब जैसे बाकी वापस उस बात पे आते हैं कि क्या इंडिया में पॉपुलेशन की कमी है, तो बिल्कुल भी कमी नहीं है, लेकिन उस पॉपुलेशन में से वो इंसान ढूंढ के आना जो आपकी जॉब अच्छे से कर सके, ये कितना डिफिकल्ट है।
अब आप मुझे बताओ, दस लोग होंगे, दस लोगों में से अगर आपको चुनना है कि कौन से वाला बेस्ट है तो कितना इजी होगा आपके लिए। लेकिन जहाँ पे लाख लोग आपके सामने खड़े हो गए वैकेंसी लेके, उनमें से एक को चुनना फॉर द रिस्पेक्टिव जॉब कितना डिफिकल्ट है। तो ज़्यादा पॉपुलेशन हमारे लिए एक असेट का काम भी करती है और एक लाइबिलिटी भी बन जाती है, क्योंकि समटाइम्स हमें यू नो हमारा काम जो ईजी हो सकता था वो डिफिकल्ट हो जाता है because of that thing. So basically they are saying कि staffing इंश्योर करती है कि बेस्ट पर्सन ही आपकी जॉब पे आके बैठे जो आपके लिए यू नो लाइक अच्छे से काम कर सके, कॉम्पिटेंट हो वो पर्टिकुलर काम करने में। Then they say Staffing function helps in discovering and obtaining competent personnel for various jobs. Higher performance uh, staffing finds the right person for the right job and ensure this and that. Survival and growth by appointing efficient staff. Okay, तो इन्होंने लिंक कुछ इस तरह से किया है कि ऑर्गेनाइजेशन का सर्वाइवल और ग्रोथ भी कहीं ना कहीं डिपेंड करता है लोगों पे ही। अब देखो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चढ़ाने वाले भी लोग होते हैं, गिराने वाले भी लोग होते हैं। यूँ तो है नहीं ऑर्गेनाइजेशन खुद बोलता है नहीं नहीं मुझे गिरना है, नहीं नहीं मुझे गिरना, नहीं ना। लोग जो उसके अंदर काम कर रहे होते हैं वही कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल होते हैं उसकी तरक्की के लिए भी और उसकी गिरावट के लिए भी। तो ये हेल्प करता है लोगों की, ये हेल्प करता है ऑर्गेनाइजेशन की एक्चुअली कि ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ हो सके, क्योंकि हम राइट पर्सन ढूंढ के ला रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए। Optimum utilisation of human resource. देखिए staffing की जैसे हमने फर्स्ट स्टेप देखी थी प्रोसेस में, तो उसमें क्या लिखा हुआ था, एस्टिमेट करना human power requirement, human resource requirement या कुछ भी बोल सकते हैं, राइट। तो ऐसे में हम वहाँ पे क्या इंश्योर कर रहे थे कि भैया जितने लोग चाहिए उतने हों, ना ज़्यादा हो ना कम हो, क्योंकि कम हुए तो एक इंसान को अपनी क्षमता के बियॉन्ड काम करना पड़ेगा, और ज़्यादा हुए तो मतलब एक इंसान आराम से चिल कर सकता है और अपनी क्षमता को फुल्ली यूटिलाइज भी नहीं करे। तो हम इंश्योर करते हैं staffing में कि जितने चाहिए उतने हों, तो जितने चाहिए उतने हों, उसके लिए उनको उतना काम करना पड़ेगा जितना उनसे एक्सपेक्टेड है या जितना उनका बनता है। तो इससे क्या होगा, ह्यूमन रिसोर्स पूरे के पूरे बहुत ऑप्टिमली यूटिलाइज हो पाएँगे। ओके, फिर है motivation and morale staff. Okay, so they say कि कहीं ना कहीं staffing मोटिवेट भी करती है लोगों को, क्योंकि वो इंश्योर करती है कि जो भी लोग हमारे अंडर काम करें वो सेटिस्फाइड हो, वो खुश रहें। ये नहीं हो कि भैया उनको काम करना है लेकिन वो मर मर के काम करें। staffing कभी ऐसा नहीं चाहती। staffing हमेशा इंश्योर करती है कि भैया जितने लोग काम कर रहे हैं उनको उतना वैलिड कॉम्पनसेशन दिया जाए जितना उनके काम के बदले में बनता है, and at the same time उनके लिए फेयर वर्किंग कंडीशन हो, and at the same time वो भी अपना हंड्रेड परसेंट दे ऑर्गेनाइजेशन को। तो ये बैलेंस मेंटेन करके चलती है, ऑर्गेनाइजेशन को एक तरफ रखती है, लोगों को एक तरफ रखती है, खुद बीच में, और इन दोनों के बीच में बैलेंस वो मेंटेन करे होती है।
अच्छा, यहाँ पे जो चीज़ मुझे पसंद नहीं आई वो ये थी कि यहाँ पे प्रॉपर हाईलाइटिंग नहीं थी वर्ड्स की, हेडिंग्स की, कि भैया वो क्या-क्या काम करती है। लाइक ये हाईलाइट होना चाहिए था, ये हाईलाइट होना चाहिए था। तो ये चीज़ आप अपने हैंड पे करेंगे, ठीक है, कि सारे पॉइंट्स जो भी आप मेंशन कर रहे हैं staffing के इंपॉर्टेंस में, वो सारे के सारे आपके द्वारा हाईलाइट किए जाने चाहिए, तभी ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ने में, अदरवाइज फिर वो थोड़ा सा खाली खाली सा लगता है। चलिए इसी के साथ चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बट मैंने शायद आपको स्क्रीनशॉट लेने का मौका नहीं दिया, तो let's give you that chance. जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, लाइंस लिखना ज़रूरी नहीं था, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं और आप और बेहतरीन तरीके से I feel like ये आंसर लिख सकते हैं। ये उतना अप टू मार्क नहीं था, मतलब अगर आपने ऐसा कुछ आंसर लिखा है तो मैं उतना सेटिस्फाइड नहीं होंगी आपके आंसर से, मैं और बेटर एक्सपेक्ट करूंगी आपसे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21। ये क्या बोलता है, what is meant by selection, explain any 5 steps involve in the process of selection of employees. आपको सिलेक्शन का मतलब बताना है और 5 स्टेप्स बताने हैं जो कि सिलेक्शन की प्रोसेस में इस्तेमाल होते हैं। देखिए इस चैप्टर में staffing की प्रोसेस तो थी थी, लेकिन उसके अलावा रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन की भी प्रोसेस है, तो आपको वो भी पढ़ के जानी है, उनसे भी क्वेश्चन किया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि यही ले लो, आपको तीन, अ, पांच स्टेप्स बताने हैं, अ, जो कि सिलेक्शन प्रोसेस में इस्तेमाल होते हैं, तो आ गया कहीं ना कहीं वो प्रोसेस। ओके, सो आंसर देख लेते हैं इसका। It says selection is the process of carefully screening the candidate who offer themselves for appointment so as to choose the most appropriate person for the job. देखिए सबसे पहले तो ऑर्गेनाइजेशन staffing उसमें क्या करती है प्रोसेस में कि देखती है हमारे यहाँ पे कितने लोगों की ज़रूरत है, फिर वो उन लोगों को बताती है कि हमारे यहाँ पे वैकेंसी है, तुम्हें आना है तो तुम आके अप्लाई कर सकते हो। ये होता है रिक्रूटमेंट। उसके बाद आती है सिलेक्शन की प्रोसेस। सिलेक्शन में हम क्या करते हैं, जो लोग हमारे यहाँ पे आए थे उस वैकेंसी को फिल करने के लिए अपने रिज्यूमे लेके, उनमें से हम देखते हैं कि कौन से वाला कैंडिडेट बेस्ट कैंडिडेट है जिसे हम हायर कर सकते हैं। तो सिलेक्शन में out of all the people जो आए हैं आपके पास, उनमें से एक इंसान आप चूज करते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। सो स्टेप्स क्या क्या हैं? फर्स्ट ये बोलते हैं द प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग, मतलब एक ब्रीफ स्क्रीनिंग इंटरव्यू होता है जिसमें पता चल जाता है कि क्या ये इंसान आगे बढ़ने लायक है कि नहीं है। मतलब देखिए <clears throat> ये बहुत ही इनिशियल स्टेज वाला होता है, ठीक है, जिसमें हम इंसान को बहुत क्विकली जज करते हैं कि ये इंसान क्या हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए वैलिड है, मतलब सही है कि नहीं है। बहुत ही बेसिक चीज़ें देखी जाती हैं इसमें, basic but prominent kind of, ठीक है। और इसके बेसिस पे हम जज कर लेते हैं कि नहीं यार ये तो बिल्कुल भी फिट नहीं बैठेगा, तो इसको आगे लेके जाने का मतलब नहीं बनता, आगे इसकी टेस्टिंग और ये इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू वगैरह करवाने का कोई सेंस नहीं बनता, टाइम वेस्ट होगा, तो उसको वहीं से ही दरवाजे से बाहर भेज देते हैं।
तो प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग बहुत ही बेसिक लेवल की होती है, सबसे इनिशियल लेवल पे होती है। उसके बाद होता है सिलेक्शन टेस्ट। इसमें अलग अलग टेस्ट रखे जाते हैं ताकि हम इंसान की क्षमता, उसकी क्रिएटिव साइड, उसकी मैच्योरिटी, उसकी नॉलेज, उसकी स्किल सब चेक कर सके। मतलब overall personality test, aptitude test, बहुत सारे टेस्ट रखे जाते हैं, ठीक है, जिससे हमें ऑर्गेनाइज मतलब उस बंदे के बारे में और ज़्यादा इंसाइट्स मिलती हैं कि वो इंसान किस नेचर का है, क्या ऑफिशियल प्रेशर वो हैंडल कर पाएगा, उसका दिमाग कितना मैच्योर है, कितनी टेंशन्स वो ले सकता है, कितना प्रेशर वो ले सकता है, वो सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। फिर है एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू। देखिए, जब एक बार टेस्ट हो जाते हैं और तो हमें 10-15 लोग मिल जाते हैं कि हाँ ये 10-15 लोग हैं जो टेस्ट पास करके यहाँ तक पहुँचे हैं। अब उनमें से हमें करना तो एक ही सेलेक्ट है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम डायरेक्ट इंटरव्यू करते हैं, उन्हें सामने बिठाते हैं, उनसे क्रॉस क्वेश्चनिंग करते हैं, उनसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनसे जाना जाता है पर्सनल लेवल पे कि क्या मतलब टेस्ट में जो दिखा और यहाँ पे जो दिख रहा है वो इंसान सेम ही है कि नहीं है। तो पर्सनल इंटरव्यू मतलब एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू में हम उनसे वन टू वन क्वेश्चन करते हैं, बहुत सारी चीज़ें पूछते हैं ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, उनकी क्वालिफिकेशंस के बारे में, उनके एक्सपीरियंस के बारे में, किस तरह से वो ऐसे सिनेरियो में कैसा बिहेव करेंगे, वो सारी चीज़ें। रेफरेंस एंड बैकग्राउंड चेक, एक बार हमें कोई बंदा पसंद आ जाता है, उसके बाद हम उसका रेफरेंस देखते हैं कि वो किस रेफरेंस से आया है, क्योंकि कई बार क्या होता है, मान लीजिए कोई कोई जॉब निकली थी, मैं अपने पुराने बॉस का रेफरेंस लेके गई, तो मतलब मेरे पुराने बॉस का वो पूरा चेक होगा कि भैया एक्चुअली उन्होंने मुझे रेकमेंड किया है कि नहीं किया है। वो हो सकता है मेरे पुराने बॉस को कॉल करके पूछें कि लाइक दिस गर्ल केम, तो क्या हम इसे जॉब पे रख सकते हैं, ये अच्छी है काम करने में, आपका एक्सपीरियंस कैसा गया है इसके साथ आपने जब जॉब करी, मतलब काम करा, तो वो सारी चेक चीज़ें चेक की जाती हैं, ठीक है। देन सिलेक्शन डिसीजन, फाइनली जब सब सही लगता है तो हम सिलेक्शन डिसीजन लेते हैं कि हाँ इस बंदे को हम हायर करने वाले हैं, इस बंदी को हम हायर करने वाले हैं। आपने सिलेक्शन डिसीजन ले लिया, लेकिन आप क्या चाहते हैं कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में जो भी इंसान काम करने के लिए आए वो मेडिकली फिट हो, ये नहीं हो कि वो हर चौथे दिन बीमार पड़ जाता है, हर चौथे दिन वो आपसे बोलेगा सर आज छुट्टी चाहिए बिकॉज आई एम इल, तो वो नहीं चलेगा ना, तो उसके मेडिकल टेस्ट होता है। ये ये चीज़ पहले नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब होने लग गई है, क्योंकि अब बीमारियाँ इतनी बढ़ गई हैं, अब काम का प्रेशर इतना बढ़ गया है, अब काम इस नेचर का होता है कि एक भी बंदा नहीं आए तो काम अड़ जाता है कहीं ना कहीं, तो कोई हिंड्रेंस चाहता नहीं है अपने काम में, कोई भी इतना पेशेंट बचा नहीं है, सब इम्पेशेंट हो गया है आज की दुनिया में। तो एवरीबडी वांट्स कि उनके यहाँ पे जो भी काम करने आए मेडिकली फिट हो, हर चौथे दिन में वो छुट्टी ना मांगे। फिर जॉब ऑफर देंगे, मेडिकल टेस्ट हो गया एक बार वो क्लियर हो गया, फिर उसके सामने वाले इंसान को हम जॉब ऑफर कर देते हैं कि भैया देखो हम तुम्हारा मतलब तुम्हें हायर करना चाहते हैं, हमारी तरफ से हमने तुम्हें you know पसंद कर लिया है, now it's your call whether you want to join us और नॉट, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट फिर बनता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट, अगर सामने वाला जॉब ऑफर एक्सेप्ट कर लेता है तो इस कॉन्ट्रैक्ट में लिखी जाती है बेसिक टर्म्स एंड कंडीशंस की, सामने वाले को You know like क्या क्या मिलेगा, कॉम्पनसेशन कैसे दिया जाएगा, प्रमोशन कब कब होगा, करियर अपॉर्चुनिटीज़ किस तरह की होंगी, उससे क्या एक्सपेक्ट किया जाएगा, कितना टाइम मिनिमम उसे रहना पड़ेगा आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, छोड़ के जाना है तो नोटिस पीरियड कितने टाइम करेगा, वो सारी चीज़ें इसमें पता लगती हैं, ठीक है। सो, इस तरह से पूरी प्रोसेस चलती है। Again I will be telling you this same thing कि एक बार स्टार्टिंग में आप अपनी मैन पावर रिक्वायरमेंट को एनालाइज कर लो, उसके बाद आप करते हैं रिक्रूटमेंट जिसमें आप लोगों को वैकेंसी के बारे में बताते हैं, उसके बाद आप उस वैकेंसी मतलब उन लोगों में से एक इंसान को सेलेक्ट करते हैं। तो ये सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में आपको लिखना था। इसमें हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसमें सबसे पहले प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग करते हैं कि जो लोग आए हैं उनमें से जो बिल्कुल बेकार दिख रहे हैं उनको वहीं के वहीं निपटा देते हैं, मतलब भेज देते हैं। उसके बाद हम रखते हैं कुछ टेस्ट, हमारे सिलेक्शन टेस्ट, उसके बाद इंटरव्यू रहता है, उसके बाद रेफरेंस चेक किया जाता है, उसके बाद सिलेक्शन डिसीजन लिया जाता है एंड मेडिकल टेस्ट कराया जाता है, फिर जॉब ऑफर सामने वाले को दिया जाता है और कॉन्ट्रैक्ट करवाया जाता है एम्प्लॉयमेंट का, जिसमें टर्म्स एंड कंडीशंस मेंशनड होती हैं, ठीक है। तो पहले तो आप ना जब सिलेक्शन का वो आएगा ना, लाइक यहाँ पे मैं क्या एक्सपेक्ट करती हूँ, जैसे ये सिलेक्शन के बारे में इन्होंने लिखा कि केयरफुली स्क्रीनिंग करना, यहाँ पे आप वो staffing प्रोसेस के थर्ड स्टेप को ऐसे आगे करके यूँ भी दिखा सकते थे, वो भी बहुत बहुत प्यारा लगता कि थर्ड स्टेप जो है staffing प्रोसेस का, उसमें हम सिलेक्शन के बारे में बात करते हैं, इसकी भी एक पूरी प्रोसेस है और ये स्टेप्स को आप फ्लो चार्ट में बनाते तो और अच्छा लगता है, ठीक है। तो फ्लो चार्ट में बना के जितना एक्सप्लेनेशन यहाँ लिखा है उतना लिख देना, बहुत अच्छा बढ़िया सा तुम्हारा आंसर लगेगा। जितना अभी लिखा हुआ है ना ये तीन से चार नंबर के लिए एप्ट है, लेकिन अगर वही सात नंबर का आ जाएगा तो फ्लो चार्ट और सिलेक्शन को थोड़ा और डिटेल में लिखना आपको पड़ेगा। स्क्रीनशॉट लेने के लिए मैं फ्रेम से बाहर हूँ, जल्दी से ले लीजिए। अगेन इसका भी। And then let's move to the next question. ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 22। ये बोलता है training and development are one and the same thing, do you agree? यहाँ पे ये बोल रहे हैं ट्रेनिंग और डेवलपमेंट दोनों सेम ही बातें हैं, क्या आप अग्री करते हैं इस चीज़ से? आपको याद होगा मैंने इस चैप्टर में आपको ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के डिफरेंसेस पढ़ाए थे, तो आप अग्री कर ही नहीं सकते क्योंकि ये दोनों सेम है ही नहीं। तो training and development are one and the same thing, one and the same thing मतलब बेसिकली दोनों सेम है। क्या आप अग्री करते हैं? तो पहले तुम्हारा आंसर होगा नहीं, हम अग्री नहीं करते हैं, क्योंकि ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट में सिग्निफिकेंट चेंजेस हैं और उसके बाद वो चेंजेस को हम एक्सप्लेन कर देंगे कुछ इस तरह से। मैंने हमेशा जितने भी डिफरेंस बिटवीन आपको कराए हैं वो मैं टैबुलर फॉर्मेट में ही कराती हूँ। हाँ, कई बार मैं एक और कॉलम ऐड करा देती हूँ जिसमें मैं बेसिस लिखती हूँ, यहाँ पे वो नहीं लिखा हुआ, बट यहाँ पे भी डिफरेंसेस हमने टैबुलर फॉर्म में ही किए हैं। So let's read this difference between वाले point. So they write no they are different सबसे पहले तो। उसके बाद ट्रेनिंग और डेवलपमेंट में फर्स्ट ट्रेनिंग में ये बोलते हैं it is use to add skills abilities of the workers. ये वर्कर्स की एबिलिटीज को इम्प्रूव करने के लिए किया जाता है। Whereas development improves Involves improving the capacities and capabilities of the managerial personnel. Managerial personnel के कैपेबिलिटीज और कैपेसिटीज को इंक्रीज करने के लिए डेवलपमेंट की जाती है। तो ये वर्कर्स के बारे में ज़्यादा बात कर रहे हैं, वेरस की किन के बारे में बात कर रहे हैं, मैनेजरल पर्सनल के बारे में बात कर रहे हैं। Then they say the term training is generally used to impart specific skills among operative workers. मतलब यहाँ पे specific skills आ गई हैं जो कि operative workers के आ, अंदर हमें वो करनी होती है। ऑपरेटिव वर्कर्स का मतलब होता है जो ऑपरेशंस में लगे होते हैं वो workers. Whereas it is associated with the overall growth of the executives. ये ओवरऑल ग्रोथ से एसोसिएटेड होती है। Then it says it is to enable the employee to do the job better. ये इसलिए किया जाता है ताकि एम्प्लॉयज को उनका काम और बेहतर तरीके से करवाया जा सके। Whereas it is enable to, uh, ये ओवरऑल ग्रोथ के बारे में बात करती है। अच्छा, अगर तुम्हें पढ़ के समझ में आ रहा हो तो ट्रेनिंग is more like जो तुम काम कर रहे हो वो और तुम बेहतर तरीके से करो, इसलिए प्रोवाइड की जाती है। वेर एज डेवलपमेंट आपके ओवरऑल ग्रोथ के लिए होती है। मतलब इसके अंदर ना सिर्फ तुम्हारे अंदर एक स्पेसिफिक स्किल आएगी जो तुम अभी पर्टिकुलरली कर रहे हो, बल्कि तुम्हारा ओवरऑल ग्रोथ होगा, तुम ओवरऑल ग्रो करोगे, जो तुम्हें शायद करियर में ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड करे आगे चल के। नो डाउट इससे तुम्हारा एक्सपीरियंस और एक वो पर्टिकुलर काम जो तुम कर रहे हो वो और बेहतरीन तरीके से होने लग जाए, लेकिन डेवलपमेंट तुम्हें ओवरऑल चेंज होने का मौका देता है। It is a job oriented process. यहाँ पे जॉब पे ज़्यादा फोकस किया जाता है, जॉब ओरिएंटेड प्रोसेस है, वेरएज ये करियर ओरिएंटेड है, ये तुम्हारा करियर बेहतर बनाता है, ये तुम्हें उस काम को करने में निपुण बनाता है जो तुम करंटली कर रहे हो, लेकिन ये तुम्हें ओवरऑल अच्छा बनाएगा। ठीक है, जैसे मैं बोलूं कि अभी मैं Business Studies पढ़ा रही हूँ, तो ट्रेनिंग अगर मेरे को दी जाएगी तो मैं Business Studies को और बेहतर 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 पढ़ाने लग जाऊंगी। ठीक है, लेकिन डेवलपमेंट में एज अ टीचर मैं ग्रो करूंगी, तो वो it doesn't matter कि मैं सिर्फ Business Studies पढ़ा रही हूँ या स्पेसिफिक काम कर रही हूँ, लेकिन ओवरऑल मेरी जो इंप्रूवमेंट होगी वो डेवलपमेंट के चलते हुए होगी। तो ट्रेनिंग एक जॉब स्पेसिफिक पार्ट है, एक कुछ ही सिलेक्टेड एरियाज पे काम करता है, कुछ कोर एरियाज पे काम करता है, उसमें आपको बेहतर बनाता है। वेर एज डेवलपमेंट की बात करो तो ये आपको ओवरऑल बेहतर बनाता है। ठीक है, that's it. इसको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए इसका। कम लिखी है मेरे अकॉर्डिंग इसमें, क्योंकि ये ओपन एंडेड क्वेश्चन था तो आप और ज़्यादा लिख सकते थे और बेहतर तरीके से भी लिख सकते थे। एक एग्जाम्पल जो मुझे यहाँ पे लगा मिसिंग था वो आपकी तरफ से नहीं होना चाहिए। जैसे लास्टली मैंने आपको एक एग्जाम्पल दे दिया Business Studies का, वैसे वो एग्जाम्पल आपके यहाँ पे होना चाहिए था। मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, एग्जाम्पल से क्या होता है ना कि सामने वाला ये समझ पाता है कि आपकी कॉन्सेप्ट पे पकड़ कितनी अच्छी है। अगर आपकी पकड़ अच्छी है ही नहीं तो, तो आप एग्जाम्पल दे ही नहीं पाओगे उस पर्टिकुलर चीज़ का, ठीक है। लेकिन अगर आप एग्जाम्पल दे पा रहे हो, सामने वाला उसे आराम से समझ पा रहा है और वो कॉन्सेप्ट से रिलेट कर पा रहा है, तो वो खुश होकर ना आपको एग्जाम्पल्स के ही मार्क्स दे देगा। तो ये जितने पॉइंट्स आपने लिखे हैं ना, इसके बदले तुम एक एग्जाम्पल लिख देते ना और उसके साथ एक आधा पॉइंट ये लिख देते, फुल मार्क्स मिलते तुम्हें।
सो एग्जाम्पल की कमी थी यहाँ पे एंड uh, साथ ही साथ uh, अगर बेसिस वाला कॉलम ऐड हो जाता तो और बेहतर होता, ठीक है, तो वो भी ऐड कर देना तुम अगर तुमने नहीं किया है तो। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 23 जो बोल रहा है what do you mean by on the job training, explain any three methods of on the job training. आपको बताना है ऑन द जॉब ट्रेनिंग का क्या मतलब होता है और कोई भी तीन मेथड बताइए जो कि ऑन द जॉब ट्रेनिंग का पार्ट हो। अब नाम से समझो, ऑन द जॉब मतलब आप यहाँ पे ट्रेनिंग भी ले रहे हो and at the same time job भी कर रहे हो, जॉब करते करते ट्रेनिंग पा रहे हो। तो ऑन द जॉब ट्रेनिंग का मतलब होता है ट्रेनिंग मिलना लेकिन जॉब के साथ साथ। और तीन मेथड, बहुत सारे मेथड पढ़े हैं हमने, बस उनमें से कोई तीन एक्सप्लेन कर दो। So it says on the job training refers to training where the subordinates learn by doing in the workplace, uh, under the supervisor or the superior. जब एक इंसान, एक छोटा इंसान सुपरवाइजर या फिर सुपीरियर के अंडर काम करता है और काम करते करते काम को सीखता भी है, उसे हम बोलते हैं on the job training. Like अगर सीएस की ट्रेनिंग के बारे में बात करूं तो there was this PCS जिनके अंडर मैंने सीएस की ट्रेनिंग की थी, तो वो काम कर रहे होते थे, वो मुझसे अपना काम करवाते थे बीइंग एन असिस्टेंट, लेकिन एट द सेम टाइम मैं वो काम सीख भी रही थी, तो मेरी ट्रेनिंग भी चल रही थी और मेरा काम भी चल रहा था, मतलब मेरी जॉब भी चल रही थी। मेरा जॉब नहीं, एक्चुअली उसे इंटर्नशिप बोलते हैं या फिर अप्रेंटिसशिप बोलते हैं, तो ये, uh, ये पर्टिकुलर चीज़ चल रही थी मेरी और साथ ही साथ, uh, uh, मतलब ट्रेनिंग भी हो रही थी काइंड ऑफ, ठीक है। तो मेथड क्या, अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम, कोचिंग, इसमें ये बोलते हैं puts the trainee under the guidance of the master worker, the training receives stipend while learning, so okay. So बिल्कुल सही बात, मैं अभी स्टाइपेंड पे आने ही वाली थी कि जब कोई इंसान अपने सुपीरियर के अंडर काम करते करते काम सीख रहा होता है तो उसे उसके बदले में सैलरी नहीं मिलती है, स्टाइपेंड मिलता है। स्टाइपेंड का मतलब होता है कि काम तो हम तुमसे बाकायदा अच्छे से कराएँगे, लेकिन पैसे के नाम पे तुम्हें हल्का फुल्का चिल्लर पकड़ा देंगे। लाइक हम लोगों की वही ड्यूटी आवर्स रहते थे सुबह 11 बजे से शाम के 5-6 बजे तक, ठीक है। तो 6 बजे तक हम बैठते थे, मतलब नॉर्मल हमारे वर्किंग आवर्स थे जितने एम्प्लॉयज़ के होते हैं, लेकिन उसके बदले में हमें मिलता क्या था, हमें मिलता था सिर्फ 3000 रुपये। पहले initially we used to get 1500, 1200 से स्टार्टिंग हुई थी मेरी। फिर कुछ मतलब हमारे सर ने थोड़ा खुश होके हम, हम, आ, उसको जितने भी इंटर्न्स थे उनको पंद्रह सौ पंद्रह सौ देना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद आईसीएसआई ने थोड़ा लेवल बढ़ा दिया, उन्होंने तीन हज़ार रख दिया, तो हमारे सर ने बोला चलो तीन हज़ार ले लो। तो तीन हज़ार रुपये वी यूज़ टू गेट पूरा महीना काम करके सुबह ग्यारह से शाम छः बजे तक। वो अलग बात है हम ग्यारह बजे कभी पहुंचते नहीं थे और छः बजे से पहले कल्टी मार लेते थे, but still most of the time we use to be in office. हम सीखते थे काम, करते थे काम, और अगर वही काम कोई एम्प्लॉय कर रहा होता तो उसे मिनिमम फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड तो मिलते ही मिलते, but just because we were interns तो we were only getting three thousand rupees. Bhopal के लेवल के अकॉर्डिंग बता रही हूँ, दिल्ली में अलग लेवल है, मुंबई में अलग लेवल है, बेंगलुरु में अलग लेवल है, तो जिस तरह की प्लेस होती है स्टाइपेंड का अमाउंट उसी तरह से वैरी करता है, ठीक है। तो इसमें एक फ्रेज लिखा हुआ है अर्न वाइल यू लर्न, मतलब सीखते सीखते कमाना, दैट इज अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम का वो। कोचिंग में ये बोलते हैं at the lower levels the coaching में simply consist of trainees observing the supervisor to develop the basic skills necessary for operating a machine. The training works closely with the senior. Okay, coaching में क्या होता है कि देखो एक सुपीरियर होता है, वो काम कर रहा है, आप साइड में खड़े हुए हैं, आप उन्हें देख रहे हैं और चीज़ें समझ रहे हैं। लाइक like, डॉक्टर्स का एग्जाम्पल लूँ, डॉक्टर्स के एग्जाम्पल में क्या होता है, जो सीनियर डॉक्टर्स होते हैं, जो सर्जन्स होते हैं, वो सर्जरी कर रहे होते हैं, और जो इंटर्न्स होते हैं, जो जूनियर रेजिडेंट्स होते हैं, वो साइड में खड़े होते हैं सारे। वो देखते हैं कि सीनियर किस तरह से सर्जरी कर रहा है, ठीक है, वो पूरा एनालाइज करते हैं, देखते हैं, अच्छे से समझते हैं और उस चीज़ को सीखते हैं। वो खुद कुछ नहीं कर रहे हैं अभी, वो बैठ खड़े होके देख रहे हैं। This is called what, coaching. मतलब यहाँ पे आप भी पार्ट हैं ऑर्गेनाइजेशन का, यहाँ पे भी आप सीनियर्स के अंडर ही हैं, लेकिन you are not doing it yourself, you are just you know like seeing your senior do it, तो उसके अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हैं। फिर है इंटर्नशिप ट्रेनिंग, ये बोलते हैं educational institute enters into a contract with business firms और corporates for providing practical knowledge to its student by sending them to the organisation by going. Okay, देखिए जैसे एमबीए प्रोग्राम होता है, एमबीए प्रोग्राम में ऐसे होता है कि सिक्स मंथ्स की आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ती है किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ। तो या तो कभी-कभी ऑर्गेनाइजेशन क्या करते हैं, तुम्हारा इंस्टीट्यूट क्या करता है, किसी के साथ टाई अप कर लेता है किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ कि हम अपने लोगों को भेजेंगे तुम्हारे यहाँ पे सीखने के लिए, या फिर तुम्हें खुद सर्च करने पड़ती हैं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे वो तुम्हें हायर करे और अच्छे से सिखाए। कभी सिक्स महीने महीने की होती है, कभी डेढ़ महीने की होती है, तो वैरी करती है वो भी। तो ये कहलाई जाती है इंटर्नशिप ट्रेनिंग, ठीक है। मतलब आप पढ़ भी रहे हो साइमल्टेनियसली, पढ़ते पढ़ते बीच में आप एक्सपीरियंस लेने के लिए, प्रैक्टिकल नॉलेज लेने के लिए किसी ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो। फिर position rotation, in this type of training the training is move from one department to the next. यहाँ पे क्या होता है कि भैया पहले आप सेल्स डिपार्टमेंट के साथ, साथ काम कर रहे थे, अब तुम मार्केटिंग डिपार्टमेंट के साथ काम कर रहे हो, फिर तुम परचेज डिपार्टमेंट के साथ चले जाओगे। तो you are keep on changing your positions, you are नहीं not positions, you are changing your departments, ठीक है। पोजीशन तुम्हारी सेम रह रही है, तुम सीख रहे हो अभी, लेकिन तुम डिपार्टमेंट चेंज करते जा रहे हो, तो सी मतलब हर डिपार्टमेंट के साम का, साथ काम करके तुम्हें हर डिपार्टमेंट की नॉलेज मिलती जा रही है, जिसकी वजह से तुम्हें एडिशनली बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, तुम्हारी ओवरऑल ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है क्योंकि तुम हर सेक्टर का सीख रहे हो, हर डिपार्टमेंट का सीख रहे हो, ठीक है। सो ये थे चार मेथड्स। वैसे तो इन्होंने तीन ही बोले थे बट इट्स ओके, आपने चार लिख दिए। ऑन द जॉब ट्रेनिंग क्या होता है, जब आप काम करते करते सीख रहे होते हैं काम। और चार मेथड कोई मतलब तीन मेथड कोई भी आप लिख सकते हो इनमें से। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अगेन मैं एक्सपेक्ट करूंगी कि आप अपना आंसर खुद से लिखेंगे, यहाँ से आप सिर्फ रेफरेंस लेंगे, ठीक है। चलिए let's uh, let's move to question number 24. It says what is meant by recruitment, how is it different from selection? ये आ गया वो क्वेश्चन जिसका मुझे इंतजार था। मैंने आपको बताया था रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो ये आपसे पूछ रहे हैं कि रिक्रूटमेंट क्या होता है पहले तो वो बताओ, और सिलेक्शन से वो किस तरह से डिफरेंट होता है वो बताओ। पहले मैं आपको वैसे एक्सप्लेन कर देती हूँ कि आपको किस तरह से लिखना है स्टार्टिंग का पॉइंट। आप लिखेंगे staffing प्रोसेस, ठीक है। staffing प्रोसेस किस तरह से मूव करती है, एस्टिमेट करना मैन पावर रिक्वायरमेंट, उसके बाद you will invite people कि आइए हमारे यहाँ पे अप्लाई कीजिए, इस चीज को आप बोलते हैं रिक्रूटमेंट। और उन लोगों में से when you will select the best person, इसको बोलते हैं सिलेक्शन। एक्सक्यूज मी, इसे बोलते हैं सिलेक्शन, ठीक है। तो ये तीन पार्ट हैं। अब आपसे पूछा गया है रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन में क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले आप रिक्रूटमेंट उठाएंगे। रिक्रूटमेंट में आप लिखेंगे कि लोगों को ये बताना, ये तुम्हारी कंपनी है, लोगों को ये बताना कि हमारे यहाँ पे वैकेंसी निकली है, आप आइए, दिस इज कॉल्ड रिक्रूटमेंट। यहाँ पे थोड़ा सा लिख देना यही चीज़ कि inviting people to fill the vacancy that has happened in your organisation, that has been created in your organisation, तो वो कहलाई जाती है रिक्रूटमेंट। और उसके बाद डिफरेंट सिलेक्शन में से the people who came here, उनमें से बेस्ट वन सेलेक्ट करना, ये कहलाया जाता है सिलेक्शन, ठीक है। तो पहले तो तुम रिक्रूटमेंट को इस तरह से एक्सप्लेन करोगे और फिर नीचे लिखोगे डिफरेंस की बात कर रहे हैं तो डिफरेंस में ये वाला पॉइंट लिखोगे कि ये वाला इस तरह से रहेगा, और इसके बाद तुम लिखना शुरू करोगे। I hope you are getting कि रिक्रूटमेंट क्या होता है। रिक्रूटमेंट में हम इनवाइट करते हैं लोगों को कि वैकेंसी फिल करने के लिए हमारे पास आओ, और उसके बाद उनमें से एक बेस्ट वन सेलेक्ट करते हैं, दैट इज कॉल्ड सिलेक्शन। तो ये एक दूसरे से किस तरह से डिफरेंट हुए कि इसमें इनवाइट्स आ रहे हैं, वेयर इसमें हम लोगों को निकाल के छ-, वो कर रहे हैं, छांटने वाला काम कर रहे हैं, ठीक है। तो एक इंसान छांट रहे हैं, ये थोड़ी पॉजिटिव कॉन्सेप्ट होती है, थोड़ी नेगेटिव कॉन्सेप्ट होती है, क्योंकि इसमें लोगों को निकाल रहे हो ना तुम, इसमें तुम लोगों को इनवाइट कर रहे हो। और फिर, अ, ये अगर तुम ड्रॉ कर दोगे उसके बाद तुम अपना आंसर लिखना। आंसर कुछ इस तरह से है, जैसे The procedure of locating and motivating qualified applicants to apply for a specific position is referred to as recruitment. Recruitment क्या होता है? लोगों को मोटिवेट करना कि आओ तुम हमारे यहाँ पे वैकेंसी को फिल करने के लिए, पोजीशन को फिल करने के लिए। As against this, selection is the process of screening and choosing the required candidate out of the gathered pool. Selection का मतलब होता है गैदर्ड पूल में से एक इंसान को चूज करना, स्क्रीन करना। गैदर्ड पूल बोले तो जितने लोग तुम्हारे यहाँ पे आए हैं, ठीक है। The following points highlight difference between recruitment and selection. अब टैबुलर फॉर्मेट में इन्होंने डिफरेंसेस दे दिए हैं। फर्स्ट मीनिंग में सेम चीज़ बोलेंगे कि यहाँ पे तुम इन्वाइट कर रहे हो, वेयर यहाँ पे तुम चूज कर रहे हो। सीक्वेंस क्या होता है, ये आता है सेकंड नंबर पे staffing प्रोसेस में, ये आता है थर्ड नंबर पे, ये मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में ही बता दिया था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ये बोलते हैं एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में the candidates gathered under recruitment are not offered any employment contract from the organisation. जब रिक्रूटमेंट होती है तो सामने वाले इंसान को कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिलता, क्योंकि अब वो आए हैं, अभी इनमें से चुने जाएँगे फिर ही तो कॉन्ट्रैक्ट करोगे ना तुम, हर किसी के साथ थोड़ी ना कॉन्ट्रैक्ट करते जाओगे। लेकिन सिलेक्शन के बाद कॉन्ट्रैक्ट होता है, क्योंकि सिलेक्शन के बाद आपको पता चल जाता है कि इस बंदे को हम चूज करने वाले हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो हम इसके साथ you know, एक प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होता है। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करो तो ये बोलता है recruitment process involves attracting as many people as possible for the job. Recruitment में हम जितने लोग हों उतनों को अट्रैक्ट करने के बारे में सोचते हैं, क्योंकि देखो जितने लोग आएँगे उनमें से उतना ही you know अच्छा रहेगा हमारे लिए बेहतरीन चूज करना। अगर आए ही दो लोग हैं तो उनमें से फिर हमें ज़बरदस्ती एक को हायर करना पड़ेगा, लेकिन दस पंद्रह बीस पच्चीस हज़ार आ गए हैं तो हमें पॉसिबिलिटी है ना ज़्यादा बेहतर इंसान मिल सके, राइट। प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है विद मोर पीपल। तो रिक्रूटमेंट में ये है। सिलेक्शन में बोलते हैं selection process involves choosing only appropriate candidate and rejecting the non suitable candidate. इसमें हम बेसिकली ये देखते हैं कि नॉन सूटेबल जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको निकालो और बेस्ट वन जो है उनको सेलेक्ट करो, तो यहाँ पे सिलेक्शन आ जाता है। That's it, इसमें बस इतने ही पॉइंट्स दिए हुए हैं और बाकी आप और भी पॉइंट्स लिख सकते हैं, बट क्योंकि आपने वो डायग्राम ड्रॉ कर दिया तो उसके बाद इतनी कोई वो बनती नहीं है, ठीक है। तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो और अब इसका स्क्रीनशॉट लो। And then we will move to the next question, that is question number 25. ये बोलता है what are the advantages of training to the individual and to the organization. Training के क्या-क्या एडवांटेजेस हैं इंडिविजुअल्स को और ऑर्गेनाइजेशन को। मतलब आपको यहाँ पे दो तरह के एडवांटेजेस बताने हैं कि जब ट्रेनिंग दी जाती है तो उससे ऑर्गेनाइजेशन को क्या फ़ायदा मिलता है और उससे इंडिविजुअल्स को क्या फ़ायदा मिलता है, तो दोनों ही एक्सप्लेन करेंगे हम। वैसे इसमें ना आप कॉमन सेंस भी लगा सकते हो, अगर आपने यह नहीं पढ़ा है टॉपिक तो भी आपको पता होगा कि किसी को भी ट्रेनिंग प्रोवाइड करने से क्या फ़ायदा मिलेगा, ऑर्गेनाइजेशन को क्या फ़ायदा मिलेगा। अगर Magnet Brains वाले मुझे ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है being a business studies teacher, तो ऐसे में मुझे क्या फायदा मिलेगा and at the same time Magnet Brains को क्या फायदा मिलेगा, सोच के देखो, बहुत नॉर्मल है। ये देखिए It says training is an important aspect of any organization. Training बहुत important aspect होता है किसी भी organization के लिए. It tries to improve people's abilities and skills in order for them to execute a job. Training is an important aspect of the job that aims to improve a person's attitude, aptitude and expertise in accordance with the job requirements. The complexity of the work has increased as the business environment has changed, thereby training has become more essential. देखिए, ये बोलते हैं कि पहले के ज़माने में हम किसी को ट्रेनिंग नहीं भी देते थे ना तो भी चल जाता था, क्योंकि उतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी था नहीं नेचर में। लेकिन आज की डेट में इतने कॉम्प्लेक्स एनवायरनमेंट हो गया है, इतनी सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में सोचना पड़ता है, जिनके बारे में आपको वर्क करना पड़ता है, कंपटीशन इंक्रीज हो गया है। तो यहाँ पे आप सिर्फ अपने लोगों को बेसिक असेट बना के नहीं रखना चाहते, आप चाहते हैं वो ग्रो करें, आप चाहते हैं कि वो अपने काम में निपुण हो, वो आप चाहते हैं वो बेस्ट तरीके से काम करें ताकि अल्टीमेटली ऑर्गेनाइजेशन को ही उसका फ़ायदा पहुंचे। तो आज की डेट में ट्रेनिंग बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Uh, कुछ बेनिफिट्स दिए हुए हैं। सबसे पहले बेनिफिट्स दिए हुए हैं जो कि एम्प्लॉयज़ को मिलते हैं ट्रेनिंग के। पहला है इम्प्रूव्ड करियर प्रॉस्पेक्ट। मैं कोई काम कर रही हूँ, अगर मुझे ऑर्गेनाइजेशन मौका दे रहा है ट्रेनिंग के थ्रू मुझे उस काम में निपुण होने का, तो वो अल्टीमेटली मुझे ही हेल्प करेगा ना। फॉर से Magnet Brains ट्राई कर रहा है कि पायल मैम Business Studies में और अच्छा करे और अच्छा करे, उसके लिए मुझे वो ट्रेनिंग वगैरह दिलवा रहे हैं, तो ऐसे सिनेरियो में मेरा अच्छा करना मुझे ही तो कल अल्टीमेटली हेल्प करेगा। कल मैं खुद का कोचिंग सेंटर खोल सकती हूँ, मैं लोगों को पढ़ाना शुरू कर सकती हूँ, ये कर सकती हूँ, वो कर सकती हूँ, है ना। तो ये मेरे पर्सनल करियर ग्रोथ में मदद करेगा। अर्न मोर, देखो अभी माइट भी मैं एक घंटा पढ़ाऊँ तो मुझे उतने पैसे मिलते हो, लेकिन अगर मुझे ट्रेनिंग मिले, मेरी क्षमता इंक्रीज होएगी, मैं चार चार घंटे पढ़ा पाऊंगी, तो मैं डबल ट्रिपल चौपल कमा पाऊंगी, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो अर्न मोर की पॉसिबिलिटी आ जाती है। या फिर मैं कम टाइम में ज़्यादा पढ़ा पाऊंगी, वो भी एक चीज़ हो जाती है कि कम टाइम में ज़्यादा पढ़ा पाऊंगी तो ज़्यादा लोगों को एंटरटेन कर पाऊंगी। पहले मैं सिर्फ चार लोगों को एंटरटेन कर सकती थी, अब मेरी क्षमता इतनी बढ़ गई है मैं आठ लोगों को पढ़ा सकती हूँ, वहाँ से भी मैं ज़्यादा अर्न कर पाऊंगी। Less prone to accidents, training aims to make stuff okay. देखो मान लो मैंने कुछ काम शुरू किया है, फॉर से वो मशीनरी पे कोई काम है, तो अब नया नया काम शुरू किया है तो चोट लगने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। जैसे लड़कियां समझ सकती हैं, लड़कियां जब इनिशियली मम्मी के साथ किचन में हेल्प करना शुरू करती हैं तो बहुत ही ज़्यादा तवा गरम गरम लग गया, कढ़ाई गरम गरम लग गई, ये होती है। सॉरी मैंने यहाँ पे लड़कियाँ बोल दिया, आजकल तो लड़के भी ये काम करते हैं। तो कोई भी, कोई भी इंसान जब नया नया मॉम को हेल्प करना स्टार्ट करता है किचन में, फादर को हेल्प करना स्टार्ट करता है किचन में, तो उनको बहुत ज़्यादा चोटें लगती हैं, ठीक है। लेकिन वहीं आप यूज टू हो जाते हो तो आप उतना ज़्यादा नहीं सफ़र करते हो। सेम चीज़ ऑर्गेनाइजेशन के साथ होती है, ऑर्गेनाइजेशन में रहने वाले लोगों के साथ होती है कि जब वो नया नया काम शुरू करते हैं तो एक्सीडेंट्स, मिस्टेक्स होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। लेकिन when once they are well versed with all the things, when उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग हो चुकी है, वो हर एक एस्पेक्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके हैं, तो यहाँ पे एक्सीडेंट्स होने की प्रोबेबिलिटी डिक्रीज हो जाती है, ठीक है।
सेल्फ कॉन्फिडेंस, भाई देखो अगर मैं किसी चीज़ में 50% अच्छी हूँ, ठीक है, तो मेरे अंदर कॉन्फिडेंस भी कितना होगा, 50% का होगा। लेकिन वही चीज़ पे मैं और बेहतर हो जाती हूँ, और बेहतर हो जाती हूँ, और बेहतर हो जाती हूँ, तो मेरी फिर कॉन्फिडेंस लेवल भी तो उसके अकॉर्डिंग बढ़ेगा। अगर मेरी किसी चीज़ पे पकड़ बहुत अच्छी है कि मुझसे रात को भी उठा के Business Studies की कोई कॉन्सेप्ट पूछ लो, मुझे किसी भी टाइम पर पकड़ Business Studies की कॉन्सेप्ट पूछ लो, मैं आंसर दे दूँगी बहुत आपको अच्छे तरीके से। तो ऐसे में मेरा कॉन्फिडेंस लेवल भी उसी तरह का होगा, मैं चौड़ में चलूँगी कि भैया हाँ आओ पूछो जो पूछना है मुझसे, ऐसा होता है ना। बस वही चीज़ है कि ट्रेनिंग प्रोवाइड करोगे तो इंसान का सेल्फ कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज होगा। अब बात करते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन को क्या फ़ायदा मिलता है किसी एम्प्लॉय के ऊपर इतना खर्चा करके उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करके। फर्स्ट है लेस वेस्टेज। अब भाई मैं नई नई आई हूँ कोई काम करने के लिए, तो मैं हो सकता है वेस्टेज करूँ। मान लीजिए मैंने Business Studies की नई नई वीडियो बनाना शुरू की है, तो मैं रीटेक्स पे रीटेक्स ले रही हूँ, मेरा टाइम जा रहा है, मेरी प्रोडक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं है, तो यहाँ पे वेस्ट हो रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन के रिसोर्सेज लाइक लाइट, कैमरा, ये सारी चीज़ें चल रही हैं, तो इस पर खर्चा आता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है। तो ऐसे में मैं काम भी कर रही हूँ बट वो सक्सेसफुल भी नहीं हो पा रहा, तो ऐसे में मैं वेस्टेज क्रिएट करवा रही हूँ। लेकिन वहीं उन्होंने मुझे प्रॉपर ट्रेनिंग प्रोवाइड की, थोड़ी प्रैक्टिस करवा दी, तो अब मैं आके शूट कर रही हूँ, कंटिन्यूसली शूट पर करे जा रही हूँ, करे जा रही हूँ, बिना रीटेक्स के, बिना किसी चीज़ के, तो मेरी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई, मेरी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई तो ऑर्गेनाइजेशन के वेस्टेज कम होंगे और उनकी प्रोडक्टिविटी ओवरऑल इंक्रीज होएगी। इंक्रीज प्रॉफिट्स, जैसे कि मैंने बताया प्रोडक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन की इंक्रीज होती है जब भी कोई इंसान ट्रेनिंग लेके अच्छे से वो काम करता है जो वो पहले कर रहा होता है नॉर्मल उसमें। तो ऐसे में जब अच्छा काम होगा, ज़्यादा प्रोडक्शन होगी, ज़्यादा प्रोडक्शन होगी, ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ज़्यादा प्रॉफिट कमाने का मौका मिलेगा ऑर्गेनाइजेशन को। Managerial efficiency, they say training trains personnel to meet new problems in a variety of settings. Training से आपको क्योंकि उस चीज़ के बारे में और एस्पेक्ट्स पता चलते हैं, कॉम्प्लेक्सिटी समझ में आने लगती है, आपको प्रॉब्लम समझ में आने लगती है, प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन मिलने लगते हैं, तो कहीं ना कहीं वो एफिशिएंसी आपके अंदर डेवलप हो जाती है। एब्सेंटिज्म इज रिड्यूस। भैया जब चीज़ें मुझे बहुत अच्छे तरीके से पता है, मतलब मान लीजिए अगर इन्होंने ट्रेनिंग प्रोवाइड करके मुझे Business Studies का बहुत अच्छा टीचर बना दिया, तो मैं शर्माऊँगी नहीं, मैं डरूंगी नहीं। और यही दो रीज़न होते हैं जिसकी वजह से इंसान अपने आप को एबसेंट रखता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से। लाइक लाइक मैं छुट्टी कब मारती हूँ, मैं छुट्टी तब मारती हूँ, मतलब मैं एक कोचिंग क्लास जाती थी, वहाँ पे देयर वाज दिस टीचर जो ना पर्सनली मतलब ऐसे पॉइंट आउट करके क्वेश्चन पूछते थे। मतलब यूजुअली क्लासेस में ऐसा होता नहीं है ना, रैंडमली पूछा जाता है। स्कूल के बाद कभी फेस नहीं किया था वो चीज़ कि ऐसे कोई पिन पॉइंट करके आपको खड़ा करके क्वेश्चन का आंसर पूछ रहा हूँ। और मैं उनका homework max of the time करके नहीं जाती थी क्योंकि बहुत लेट उनका सेशन वगैरह रहता था। तो ऐसे में वो जब पिन पॉइंट करते थे ना कि तुम बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, तुम बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, तो मैंने और मेरे काफ़ी सारे दोस्तों ने उनकी क्लास स्किप करना शुरू कर दिया था। तो हम एबसेंट क्यों रहते थे? Because we were not confident about the thing, क्योंकि हमें लगता था हम उतने सक्षम नहीं है कि हम उनके क्वेश्चन का आंसर दे पाए। तो सेम थिंग यहाँ पे है कि अगर आप ट्रेनिंग आपको अच्छे से मिली हुई है, आप बहुत ही वेल वर्स्ड हो हर एक चीज़ से, तो आप अपने आप को एब्सेंट रखना पसंद नहीं करोगे, आप ज़्यादा जाओगे, ज़्यादा एक्सप्लोर करोगे, ज़्यादा बात करोगे उस चीज़ के बारे में। Effective response, it helps in obtaining effective response to the fast changing technological and अब आप देखो, आप उनको ट्रेनिंग मिल गई है, आप पुरानी चीज़ में बहुत ज़्यादा सक्षम हो गए, तो नई चीज़ अगर कोई भी आएगी तो आप साथ ही साथ सीखोगे, तो उससे क्या होगा, एक्सक्यूज़ मी, जितने भी चेंजेस हो रहे होंगे, टेक्नोलॉजिकल चेंजेस या कोई भी चेंजेस हो रहे होंगे, आप उसको ईजिली अडेप्ट कर पाओगे, जो कि नॉर्मली करना आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन 26 से शुरू होंगे आपके केस स्टडीज़ और उसके बाद पांच आपके केस स्टडीज़ रहेंगे। क्वेश्चन टोटल 30 थे टेस्ट सीरीज में, आपको पता ही होगा। तो ये पहला आपका स्लाइड है ट्वेंटी फिफ्थ आंसर का, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। I hope आपको बेनिफिट समझ में आए हैं। अगर आप यहाँ पे चाहें तो खुद के बनाए हुए बेनिफिट्स भी लिख सकते हैं, बिकॉज बहुत ही जनरल क्वेश्चन है ये, इसमें इतना ज़्यादा सोच विचार या फिर रट्टू तोता बनने की ज़रूरत नहीं है। चलिए, and this is the last slide, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो एंड दैट्स इट। अब आ गए हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 26 पे, और जैसे कि मैंने आपको बताया ये केस बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब केस स्टडी पे बेस्ड क्वेश्चन है, तो इसको पढ़ लेते हैं एक बार ये क्या बोलता है। It says Alpha Enterprises is a company manufacturing water geysers. The company has a functional structure with four major functions: production, marketing, finance and human resource. As the demand for the product grew, the company decided to hire more employees. Identify the concept which can help the human resource manager in deciding the actual number of persons required in each department. ये बोल रहे हैं आफा एंटरप्राइजेस जो है वो वाटर गीजर्स बनाती है और इसकी फंक्शनल स्ट्रक्चर है, चार फंक्शंस में बाइफिकेटेड है इनके departments, production, marketing, finance and human resource. जैसे जैसे प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ती जा रही है, कंपनी चाह रही है नया मैन पावर हायर करना, ठीक है, और इसके लिए आपको बताना है, आपको आइडेंटिफाई करनी है वो कॉन्सेप्ट जो कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर की मदद कर सकती है किस चीज़ में। ये लाइन थोड़ी अच्छे से पढ़ना, in deciding the actual number of persons required in each department. हर एक डिपार्टमेंट, ये जो चार डिपार्टमेंट ऊपर लिखे गए हैं, इनमें कितने लोग लगेंगे इसके बारे में डिसीजन लेना है। तो आपको ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर को मदद करनी है कि किस कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करके वो ये डिसीजन ले सकते हैं। जल्दी बताओ। मतलब ये पर्टिकुलर एंटरप्राइज बहुत अच्छा काम कर रही है, वाटर गीजर्स बना रही है, इनके प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ रही है, इनके यहाँ पे चार डिपार्टमेंट्स है, production, marketing, finance and human resource. और अब आपको बताना है कि भैया नए लोग जो हायर करने हैं उनको हायर करने से पहले ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर को ये पता लगाना है कि हर डिपार्टमेंट में कितने इंसान चाहिए रहेंगे, तो उसके लिए कौन सी वाली एक कॉन्सेप्ट इस्तेमाल होती है उसके बारे में बताइए। मैं आपको हिंट भी देती हूँ, हिंट तो क्या ही देना है, ये सारे क्वेश्चन तो आप ऑलरेडी सॉल्व करके आ चुके हो, राइट, आप ये उसके बाद देख रहे हो। सो आपको मैं मतलब इसी वीडियो में मैंने आपको उस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझाया हुआ है, and that is workload workload analysis. Workload analysis में क्या होता है, आप देखते हैं कि कितना काम है, उसको करने के लिए किस किस तरह के इंसान चाहिए होंगे और कितने इंसान चाहिए होंगे। तो वर्कलोड एनालिसिस में हम देखते हैं कि भैया ये कॉन्सेप्ट है जो असिस्ट करेगी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर को in determining the real number of people necessary in each department. कितने लोग एक्चुअली लगेंगे डिपार्टमेंट में, चारों डिपार्टमेंट में, उनके बारे में वर्कलोड एनालिसिस उन्हें बताएगी, ठीक है। और वर्कलोड एनालिसिस के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं, जब हम staffing की प्रोसेस पढ़ रहे थे तब हमने डिस्कस किया था इसके बारे में डिटेल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। बहुत ही इजी सिंपल क्वेश्चन था आपका, केस बेस्ड क्वेश्चन। ऐसे ही आते हैं मैक्स ऑफ द टाइम, बस ये होता है कि वो आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करते हैं और अगर आपकी पकड़ अच्छी नहीं है कॉन्सेप्ट पे तो आप वहाँ पे लूज कर सकते हैं। तो थोड़ा सा जब भी कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो थोड़े अच्छे से पढ़ना। It says Mr. Naresh recently completed his MBA from one of the Indian Institutes of Management in Human Resource Management. IIM से मिस्टर नरेश ने अपनी MBA complete किया है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में। He has been appointed as HR manager in a truck manufacturing company. The company has 1,500 employees and has an expansion plan in hand that may require additional 500 persons for various types of jobs. Mr. Naresh has been given the complete charge of the company's human resource department. List out the specialized activities that Mr. Naresh is supposed to perform as the human resource manager of the company. भैया क्या है, मिस्टर नरेश ने अभी अभी आईआईएम से अपनी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में एमबीए कंप्लीट किया है। अब इसके बाद एक ट्रक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में लग गया है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर। कंपनी 1500 एम्प्लॉयज के साथ ऑलरेडी काम कर रही है और उनका एक्सपेंशन का प्लान है जिसके लिए वो 500 लोग और हायर करना चाह रही है। तो टोटल हो जाएंगे 2000 लोग, ठीक है, टोटल हो जाएंगे हमारे 2000 लोग। तो अब इसके बाद ये बोलते हैं Mister Naresh has been given the complete charge of the company's human resource department. Human resource department का पूरा का पूरा चार्ज किसको मिला हुआ है? मिस्टर नरेश को मिला हुआ है। आपको लिस्ट आउट करनी है स्पेशलाइज एक्टिविटीज जो मिस्टर नरेश को करनी चाहिए as a human resource manager. तो मतलब ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर तो ये बन गए हैं आईआईएम से अपना वो करके, लेकिन अब इनको यहाँ पे जब 500 लोग एक्सपेंशन के लिए लगेंगे और पुराने जो लोग हैं, तो being a human resource manager इनको कितना क्या करना पड़ेगा वो आपको सारा लिस्ट डाउन करना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है again. The answer is recruitment, training, career development, compensation and the benefits, employee relation, industrial relation, employment legislation, compliance, disciplinary and, uh, grievance concerns, uh, repentancies and other HR related tasks are all the tasks that, uh, will be handled by HR manager. The position necessitates keeping up the, with rapidly changing topics such as employment law, As a human resource manager, Mr. Naresh is expected to undertake the following specialized task. तो सबसे पहले तो इन्होंने ये बता दिया कि भैया देखो staffing में जितने भी काम होते हैं ना उसके बियॉन्ड एचआर में और जितने काम होते हैं वो सारे के सारे इनको करने पड़ेंगे, जिनका एग्जाम्पल उन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। Like they have told us कि recruitment, training, career development, compensation, benefits के बारे में सोचना, उनकी सेटिस्फैक्शन के बारे में सोचना, उनकी ग्रीवेंसेस को हैंडल करना, ये सारा का सारा मिस्टर नरेश को हैंडल करना पड़ेगा being the HR of that particular company. Now इनकी स्पेशलाइज्ड टास्क क्या रहेंगे उसके बारे में बात करते हैं। एनालाइजिंग जॉब्स, जॉब्स किस किस नेचर की हैं, रिक्रूटमेंट पूरा संभालना पड़ेगा, फिर सिलेक्शन में भी पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, प्लेसमेंट ओरिएंटेशन इन्हीं के अरेना में आएगा। एचआर का काम होता है ह्यूमन रिसोर्स को का हर काम देखना, मतलब उनको हायर करने से लेके उस पर्टिकुलर पोजीशन तक बिठाना and at the same time उसके बाद भी उनको सेटिस्फाइड रखना, उनके ग्रीवियंसेस का ख्याल रखना, रिड्रेसल के बारे में सोचना, वो सारे चीज़ें उनको हैंडल करनी पड़ती है। तो वन बाय वन उन्होंने सारी मेंशन कर दिया है यहाँ पे। It says training and development of employees, performance appraisal of employees, developing compensation and incentive plans, maintaining labor and management relation, handling grievances and complaints of the employees, workers, uh, providing for the employees social security and well-being, defending the companies in legal proceeding and avoiding legal uh, arrangements. That's it. यही सारे काम इनको करने पड़ेंगे। आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए पहले। Now take screenshot of this. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, अगेन अ केस स्टडी। ये बोलते हैं Vinod the human resource manager, Umesh the assistant manager and Ashok the marketing head of Hitachi Enterprises Limited decided to leave the company. तीन लोग बड़े बड़े पोजीशन पे बैठे हुए अपनी कंपनी छोड़ के जाना चाह रहे हैं। The chief executive officer of the company called the human resource manager Vinod and requested him to fill up the vacancies before leaving the organization. Wow, HR manager खुद ही जा रहा था तो सीईओ ने एचआर मैनेजर को बुलाया और रिक्वेस्ट किया कि भाई जाने से पहले जो दो और वैकेंसीज हुई हैं प्लस तुम्हारी वाली जो वैकेंसी क्रिएट होने वाली है इनको फिल करके देते जाओ हमें। Uh, Vinod suggested that his subordinate Rajesh is very competent and trustworthy. If he could be moved up in, in the hierarchy, he would be do the needful. तो विनोद जी ने बोला कि सर देखो मैं तो जा रहा हूँ, लेकिन मुझे पता है मेरा जो जूनियर है ना राजेश, वो बहुत कॉम्पिटेंट है, अच्छा काम कर लेता है, तो अगर आपको कोई दिक्कत नहीं हो तो मेरी पोजीशन पे आप उसको भी मतलब वो कर सकते हो, प्रमोट कर सकते हो। The chief executive officer agreed for the same. CEO ने अग्री कर लिया। Rajesh contacted Zenith Recruiters who advertised for the post of marketing head for Hitachi, Hitachi Enterprises Limited. They were able to recruit a suitable candidate for the company. Umesh's vacancy was filled up by screening the database of unsolicited Applications lying in the office. Okay, so ये बोल रहे हैं कि राजेश जी को क्योंकि वो पोजीशन मिल गई थी जो विनोद छोड़ के जा रहा था, बीइंग his junior actually, हाँ बीइंग his junior, तो उसको वो पोजीशन मिली। तो उसने पहला स्टेप क्या किया कि उसने मार्केटिंग मैनेजर की पोस्ट के लिए जेनिथ रिक्रूटर्स को आ, वो किया, कांटेक्ट किया, उनको बोला कि हमें ऐसे ऐसे मार्केटिंग मैनेजर की पोस्ट के लिए कोई बंदा चाहिए। और साथ ही साथ उन्होंने एक सूटेबल कैंडिडेट उमेश की वैकेंसी के पीछे वो किया, कैसे स्क्रीनिंग करके डेटाबेस से, जो उनके पास पहले रिज्यूमे आते रहते थे जिनको कभी उन्होंने वैल्यू नहीं किया था या जिनको वो हायर नहीं कर पाए थे, उस डेटाबेस से उन्होंने निकाल के उमेश की वैकेंसी को फिल किया। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया वो है name the internal external sources of recruitment used by Hitachi Enterprises Limited to fill up the above stated vacancies. So basically क्या है, तीन पोजीशन एक साथ खाली हो रही हैं जिसमें एचआर मैनेजर की पोजीशन भी है। तो सीईओ बहुत ज़्यादा परेशान हो गया, उसने बोला एचआर मैनेजर अगर खुद ही जा रहा है तो बाकी की वैकेंसीज कौन फुलफिल करेगा। तो उसने आ, पुराने वाले एचआर को बुलाया, उसको बोला कि यार तू जाने से पहले प्लीज़ देख ले थोड़ा सा ऑर्गेनाइजेशन का, मतलब वो दोनों पोस्ट वो करा जा। तो उसने बोला सर आप तो टेंशन मत लो, मेरा जो जूनियर है मैंने उसको बहुत अच्छे तरीके से समझाया हुआ है, आप बस उसको मेरी जगह पे बिठा दो, वो हैंडल कर लेगा। और कुछ ऐसा ही हुआ कि उसकी एचआर मैनेजर की जो पोस्ट थी वो राजेश उसके जूनियर ने ले ली। उसके अलावा जो दो वैकेंसीज थी उनमें से एक वैकेंसी को उसने फुलफिल कराया जेनिथ रिक्रूटर से कांटेक्ट करके, और दूसरा उन्होंने करवाया डेटाबेस से कोई बंदे का नाम निकाल के, रिज्यूमे निकाल के। अब आपको बताना है इस पूरे केस स्टडी में कौन-कौन से इंटरनल और एक्सटर्नल सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट को इस्तेमाल किया गया है, which is very basic very simple. जल्दी से बताओ, बता ही चुके होगे तुम तो, तुम तो आंसर कर ही चुके हो। अब फाइनली मेरा आंसर देख लो। It is the internal external sources of recruitment used by Hitachi Enterprises Limited to fill up the vacancies are listed below. First step, promotion. It was used to fill the position of human resource manager on which Vinod worked previously. मैंने रियलाइज़ नहीं किया, लेकिन जब मैं एक्सप्लेन कर रही थी आपको हिंदी में तो मैंने प्रमोशन बीच में ही बोल दिया था। तो ये तो काइंड ऑफ मैं पहले ही आंसर कर चुकी हूँ कि विनोद की जगह पे हमने उसके जूनियर को बिठा दिया। जूनियर को बड़ी पोजीशन पे बिठाना उसका क्या होता है, प्रमोशन कहलाया जाता है। सेकेंड है placement agencies and management consultants. Hitachi Enterprises ने राजेश के कहने पे किसको कांटेक्ट किया था, जेनिथ रिक्रूटर्स को कांटेक्ट किया था। ये जेनिथ रिक्रूटर्स नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये रिक्रूट करने का काम करते हैं, मतलब ये प्लेसमेंट करवाने का काम करते हैं। तो they say for the position of marketing head on which Ashok worked previously. Okay, Ashok की जगह इसको बिठाया है, और कैसे बिठाया, प्लेसमेंट के थ्रू जेनिथ, जेनिथ रिक्रूटर से कांटेक्ट करके। और लास्ट है casual callers, they are being considered for the position of assistant manager. Assistant manager की पोस्ट के लिए, उमेश की पोजीशन के लिए उन्होंने कैजुअल कॉलर्स वाला ऑप्शन यूज़ किया। कैजुअल कॉलर्स क्या होते हैं, जब वो डेटाबेस में से हम किसी का रिज्यूमे निकाल के उनको वैकेंसी के लिए बुलाते हैं।
सेकेंड क्वेश्चन इसमें था also state any one merit of each of the above identified sources of recruitment. ये जो तीनों आपने सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट चूज किए हैं या पता लगाए हैं, आइडेंटिफाई किए हैं, इनके एक एक कोई मेरिट आपको बताना है। तो first placement agencies and management consultant का uh, उन्होंने वो बताया हुआ। It says because of their expertise and specialization in the field of hiring new blood, they assist in attracting the required personnel to the organization. ये बोलते हैं क्योंकि इनका काम ही यही होता है, ये रिक्रूटमेंट एजेंसीज होते हैं। अब रिक्रूटमेंट एजेंसी है तो इनके पास तो भर भर के लोग आते होंगे कि प्लीज़ हमें जॉब लगवा दो, हमें जॉब लगवा दो, हमें जॉब लगा दो। And at the same time organisation भी इनके पास आते होंगे कि हमारी वैकेंसी फिल करवा दो, वैकेंसी फिल करा दो। तो ये ना अच्छा मार्केट प्लेटफॉर्म बोल सकते हैं इसको, काइंड ऑफ, जहाँ पे दोनों लोग ही मिलते हैं। तो बहुत ईजी वे में हो सकता है कि आपको बहुत अच्छा बंदा ये दिलवा दें, ठीक है, क्योंकि इनके पास लाइन होती है लोगों की। Second, casual callers cheapest way है to get a job. Casual callers में आपको कुछ नहीं करना होता, ऑलरेडी पड़े हुए डेटाबेस में से एक का नाम निकालना होता है, कोई खर्चा नहीं है, कोई एक्सपेंडिचर नहीं है, तो चीपेस्ट वे है। फिर है promotion. Promotion among current employees can be an excellent source of new hires. Through promotion the background and the reference check and are not done. Okay, so they are saying कि भैया प्रमोशन से क्या होता है, वही तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा था बंदा, उसको नीचे पोस्ट, नीचे पोस्ट से उठा के आप ऊंची वाली पोस्ट पे बिठा रहे हो। आपको कोई रेफरेंस वगैरह लेने की जरूरत नहीं है, बिकॉज वो बंदा आप ही के ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा था, कोई रिकमेंडेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। आपने उसका काम देखा है, एनालाइज किया, आपने ओवर द टाइम उसको देखा, उसमें आपको ओरिएंटेशन में भी टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा क्योंकि वो जानता है आपके ऑर्गेनाइजेशन को बहुत अच्छे तरीके से। देखिए वैसे इस पॉइंट को ना हम नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वे में लिख सकते हैं, लेकिन क्योंकि इन्होंने मेरिट्स लिखने के लिए बोला तो हम सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव बात करेंगे, ठीक है, भावनाओं में बैठ के कहीं नेगेटिव वे में नहीं आ, आ जाना। तो प्रमोशन से आप ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टाफ में से ही किसी को चुन के दूसरी पोजीशन पे बिठाते हैं जिसको आपने देखा हुआ है ओवर द टाइम, तो उस पर ओरिएंटेशन का खर्चा बच जाता है, उसको ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझाना, ऑर्गेनाइजेशन से रूबरू कराना, ये सारा खर्चे बच जाते हैं। तो it's kind of again cheap और ईजी तरीका भी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29। ये भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, ऑलमोस्ट क्या मैं बोलूँ पूरा ही सिमिलर है। It says Atul the assistant manager, Vikas the marketing head and Leena the human resource manager of Montech Enterprises Limited decided to leave the company. यहाँ पे भी तीन लोगों ने साथ में सोचा कंपनी को छोड़ के चले जाते हैं। कुछ तीन तिगाड़ा का कुछ चल रहा है क्या, हर जगह से छोड़ के जा रहे हैं। It says the chief executive officer of the company called the human resource manager Leena and uh, requested her to fill up the vacancies before leaving the organization. Leena suggested that her subordinate Miss, Miss uh, Rama Wadhwa, okay, Wadhwa is very competent and trustworthy. If she could be moved into in the hierarchy and this and that. Okay, ये बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है. So advertise for the post. अच्छा यहाँ पे बस वो चीज़ हो रही है कि वे डिफरेंट हो रहे हैं तेरा, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देना, दोबारा से रीड कर रही हूँ, बीच में स्किप करने के लिए sorry. It says the chief executive officer agreed for the same. Miss Rama Wadhwa contacted Smith recruiters Who advertised for the post of marketing head for Montech Enterprises Limited. They were able to recruit a suitable candidate for the company. Atul's vacancy was filled up by screening the database of unsolicited, uh, applications lying in the office. नहीं, my bad, ये सेम ही है बिल्कुल। Name the internal external sources of recruitment used by Montech Enterprises Limited to fill up the above stated vacancies. Also state any one merit of each of the above identified source of recruitment. बिल्कुल सेम है यार, disappointed. Anyways, इसका आंसर ऑलमोस्ट सिमिलर है। प्रमोशन प्लेसमेंट एजेंसीज और कैजुअल कॉलर्स, और मेरिट्स क्या होंगे, सेम मेरिट्स हो जाएंगे, कुछ डिफरेंट नहीं है इस क्वेश्चन में। So let's move to the last question of this test paper. It's question number 30. ये बोलता है the workers of a factory are unable to work on new machines and always demand the help of their supervisor. The supervisor is overburdened with their frequent calls, suggest the remedy. ये बोल रहे हैं कि एक फैक्ट्री के वर्कर्स हैं जो काम नहीं कर पा रहे हैं विदाउट सुपरवाइज़र, और हर छोटी बड़ी चीज़ के लिए वो सुपरवाइज़र को कॉल मिला देते हैं, जिसकी वजह से सुपरवाइज़र अगर कोई काम कर रहा होता है उसमें अटक जाता है, बिकॉज यहाँ से कॉल आ रही है, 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 तो वो फोकस ही नहीं कर पा रहा, ही इज़ फीलिंग ओवरबर्डन। तो आपको रेमेडी सजेस्ट करनी है। एक बंदा है जिसके सर पे बाकी सब चढ़े हुए हैं, उसको कॉल कर रहे हैं, उसको परेशान कर रहे हैं, वो अपने काम से थक हार चुका है, वो ओवरबर्डन फील कर रहा है, आपको रेमेडी सजेस्ट करनी है। जल्दी बताइए, कर ही ली होगी अभी तक तो, है ना? It says the workers of the factory should be trained through vestibule training. जो वर्कर्स हैं फैक्ट्री के उन्हें वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग से ट्रेन करना चाहिए। वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग क्या होती है कि एक फैक्ट्री लाइक स्ट्रक्चर हम बना देते हैं, एक डेमो क्रिएट कर देते हैं, लोगों को वहां पे सिखाते हैं कि देखो इस तार को अगर निकल जाती है तो इसके साथ अटैच करना है, इसको इसके साथ अटैच करना है, इसको यहाँ से फिल करना है, इसके ऊपर सिल्वर की कोटिंग देनी है, इसके ऊपर ये करना है, वो करना है। तो ये ऐसे एक स्ट्रक्चर पे समझा दिया। अब जब वो रियल लाइफ में फैक्ट्री पे आएंगे तो उनको पता होगा कौन से सिनेरियो में क्या करना है, कैसे करना है, क्या नहीं करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, थोड़ा सा आ, बंदा बार-बार, अ, सुपरवाइजर को कॉल करके परेशान नहीं करेगा, because he is already trained. यहाँ पे दिक्कत क्या जा रही है, वर्कर्स ट्रेन नहीं है, जिसकी वजह से वो बार-बार सुपरवाइजर को कॉल करते हैं। एक बार तसल्ली से उनकी ट्रेनिंग करा दो, सुपरवाइजर भी फ्री हो जाएगा, भाई क्या जा रहा है तुम्हारा, है ना। तो वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग हम उनकी वो करवा सकते हैं। Employees are trained on the equipment they are working with, however the training takes place away from the actual work environment. ये बोलते हैं ऐसी ट्रेनिंग, वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग थोड़ी सी वर्क एनवायरनमेंट से अलग दी जाती है। In a classroom a realistic work atmosphere is provided with the employees using the same materials, files and equipment they are supposed to use at the workplace. This is usually done when employees are required to handle sophisticated machinery and equipment. Okay, so basically vestibule training से ये प्रॉब्लम जो है सुपरवाइजर की वो क्या हो सकती है, वो सॉर्ट हो सकती है। एंड इसी के साथ हमारा फर्स्ट टेस्ट पेपर यहीं पे खत्म होता है।
आप लोगों को बता दूं that magnet brains अब हिंदी में भी अवेलेबल है, तो अगर आपको इंग्लिश चैनल में दिक्कत जा रही थी, वैसे तो इंग्लिश है नहीं, हम सब हिंदी बोलते रहते हैं, लेकिन टिपिकल वाली हिंदी जिसमें हर एक वर्ड का मतलब भी हिंदी में होगा, वो सारी चीज़ें आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी। इस चैनल को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। And at the same time wait for the second test paper, वो भी आपके सामने जल्दी से आने वाला है। ये टेस्ट पेपर का भरपूर फ़ायदा उठाइए क्योंकि ये आप लोगों की बेटर परफॉर्मेंस के लिए किया जा रहा है, ठीक है। तो हर चैप्टर का हमने टेस्ट पेपर बनाया है, प्लेलिस्ट बन चुकी है, अगर अभी तक एक्सप्लोर नहीं की है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नोट्स चाहिए अगर आपको किसी चैप्टर के, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड कोई भी डाउट है आपको तो वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, या फिर इसके अलावा हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं अपने डाउट्स पूछने के लिए, ठीक है। Thank you so much for watching this video.